तांत्रिक साधग में फर्क क्या होता है और एक मिस्कंशप्शन क्या बना हुआ है हम दोगों में सुख जो है उसे देख सकते हैं दुख देखा जा सकता है लेकिन पीड़ा का अनुभवी हो सकता है महादेव ने महादेवी को अलग करके इतना ही कहा कि अब आप महाप्रलई की साक्षी बने वाली हैं उन्होंने उस महाप्रलई को देखने के लिए देवी मातर दिवे द्रश्टी दिवम के ललाट के उपर स्पर्श किया मंत्र is like a nuclear bomb आप उसका उपियोग किस intention के साथ कर रहे है वो जादा मैटर करता है और उसी वक्त पे महादेव ने अपने इत्रिशूल से दमरू को अलग किया और दमरू बजाना शुरू किया जैसे जैसे दमरू बच्चता गया इस दमरू से जो नाद उपन्न हुआ तो साथ करोड अलग-अलग मंत्र का प्राभी उपहाँ हुआ एक ऐसे मंत्र जो आप बता दो जैसे मनी के लिए यह है, या शाए को बढ़ाने के लिए यह या शादी के लिए यह एदूकेशन के लिए ऐसा कोई मंत्र पर्म रादरादे आज हमारे पॉड़कास पे परक ओम भड़ जी आये हुए हैं और आज के हमारे पॉड़कास का जो उद्देश है वो यही है कि आप तक अकल्ठ रहष नहीं हो तर रहष है यह जितने सब्जेक्ट हैं जिसमें आप तंत्र, तांत्रिक, रवशी करण, काला ब्लैक मैजिक, भूत परेध यह एक्शुल में क्या होते हैं और कितने गलत भावना या कितने मित हमारे मन में बैठे हुए हैं कितनी भ्रांतियां हमारे मन में बैठे हुई हैं क्योंकि हम ढरने लग गए हैं इन सब चीजों से, जबकि इन सारे सब्जेक्स का काम हमें empower करन है हमें डराना नहीं है तो यह भ्रांतिया हम परग जी के साथ करेंगे और उनसे काफी कुछ सीखने की कोशिश करेंगे वो सारी प्रैक्टिस जो हम रियल लाइफ में करके अपने आपको लाव पहुचा सकते हैं या फिर हम अपने इस्ट के साथ कैसे कनेक्ट कर सकते हैं अरुण जी और रादे रादे थैंक यू सो मच पूर इन्वाइटिं मीए यह इंट्रूली ग्रेटफू तो यू अल अव यू परग जितनी मेरी आपसे भी और कैमरा बात हुई है आपका तंत्र और साधना मैंने आपको तांत्री कहों या क्या कहों आपने काया कि मुझे स साधacting कहो हैं रहे तांत्री कि साधग में फर्क क्या होता है एक मिस्कॉंचेप्शन क्या बना हुआ है हम लोगों के मनुंध में नहीं और यह एक ऐस अगाहद सागर है जहां से एक कि बात कर सकुझे Free focused कि आंत्रा की बात करें साधना की wow एम ये नहीं बूलना चाहिए कि यह अगाद सागर है, बहुत ही बड़ा समुद्र है और इसका कोई अंत नहीं है, तो तांत्रिक एक बहुत ही सीमीत दाइरे में चीज बनके रह जाते है, वो एक उपुमा जो रहते है, वो जो संग्या दी जाती है किसी को, तो मैं नहीं चाहता कि मैं अपने आपको पहले परिपूना नहीं मानता, मैं हमेशा यही मानकर चला हूँ कि मैं सीख रहा हूं सारी चीज़े, तो मैं एक साधक ही हूँ, मैं एक वित्यार्ती हूँ, जो अपनी यात्रा पर निकल चुका है, मैं दीरी-दीरी सीख रहा हूँ, और इसी वज़े से मैं आपने आपको साधक कहना जादा पसंद करता हूँ, जबकि तांत्रिक या महातांत्रिक उन्हें कहना जादा बहतर है, जिन्होंने अपनी जीवन में वो साधना, जो उच्छ स्तर की, उच्छ कोटी की साधना होती है, वो कर ली होती है, और देवी मा को या देवता को जहागरित कर लिया होता है तो मैं तो अभी सिर्फ एक रहबर हूँ एक पथिक हूँ चो चलना अभी शुरू किया है मैंने इसी वज़े से आई मसादक ओम गुरूर ब्रह्मा गुरूर विश्नू गुरूर देवो महेश्वरह गुरूहू साक्षात परप्रम्ह तस्मै श्री गुरवे नमः अखंड मंडिलाकारं व्याप्तं येन चराचरं तत्पदं दर्शितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः ओम भद्रं कर्णे बीहिशुनूयाम देवाह भद्रं पश्यमाック्ष पिर्य जत्रह स्थीरे रंगे श्तुष्टुवागं सस्तनूबिह प्यशेम देवहितं यदायु स्वस्तीना इंद्रो व्रुद्ध श्रवाह स्वस्तीना पूका विश्ववेदाह स्वस्तीन स्थाक्षर्यो अरि्ष्णने मिह मैं अपने गुरू श्री ओम स्वामी तथा आप सभी के अंदर विराजमान माधी पराशक्ती को साश्ठांग धन्वत प्रणाम करता हूँ जिनकी धिव्य प्रेणा से आज हम सब यहाँ पेकत्रित हुए है ओम श्री मात्रे नमाः परग जी आप बिलीव नहीं करोगे ऐसा लग रहा था कि इसे कोई वेव आ रही है पॉजिटिव वेव एक और बड़ा अच्छा लग रहा था जब आप यह मंत्र पढ़ लाए थे मंत्र का शास्त्र ही यही है जब आप किसी एक मंत्र को जागरित करते हैं उसके बार बार उच्छारण के माधियम से अगर में एक लेमेन लेंग्वेज में बात करूं तो कोई एक पाशान शीला है चटान है मान लीजिए अगर उसके उपर आप पानी की बूंध लगा अतार एक ही फ्रिक्वेंसी के साथ गिराते रहेंगे ना एक ना एक दिन उस चटान में छेद हो ही जाएगा अगर कोई मंत्र का उच्चारण आप बार बार लगा अतार एक श्रद्धा के भाव के साथ समर्पन के साथ भक्ति के साथ कर रहे हैं तो उसका जागरित होना तय है अभी हमने स्वस्ति वांचन किया जहां पे हमारे वातावरण में जो भी शुब उर्जा है उनको हमने आवहन दिया और स्वस्ति वांचन किया ही इसलिए जाता है ताकि आपके आज पास जो पॉजिटिव एनरजी है वही विद्यमान हो और हमने गुरू की उर्जा को प्राप्त होती है आज से करोडों साल पहले जब महादेव कैलाश पर थे और उनका ध्यान योग खतम ही हुआ था पूर नहीं हुआ था उस वक्त पे वे आने वाले थे देवी के भवन में जिसे शास्त्रों में नाम दिया गया है चिंतामनी ग्रो लिता सवस्त नाम में बहु महादेव का आगमन होने वाला था चिंतामनी ग्रो हमें सभी जो नित्याय थी मा की नित्याय यानि संगिनी शक्तियां नित्याय योगिनी यक्षिनी गंधर्व जो सारे थे वो सभी महादेव की आगमन के लिए उत्साहित थे उत्सुक थे तयारिया की गए महादेव का उस वक्त तक और महादेव आये महादेव ने उनकी खूप सेवा करी कि बहुत भक्ती करी और बहुत लंबे समय के बाद महादेव ने जब दीवी जी के साथ समय व्यतित किया उसके बाद उन्होंने महादेवी को कहा कि अब समय आ चुका है कि मैं कैलाश पर वापस लोट है आप यहाँ पे जो चाहेंगे आपको सब प्राप्त हो सकता है क्योंकि चिंतामनी गरूह में दुख पीड़ा अताशा ऐसे कोई नकारात्मक भावनाओं का स्थान नहीं था सब लोग मिल जूलकर रहते थे और जो दिव्य उर्जाय थी वो वहाँ पे एक साथ रहती थी और महादेवी के स्विधान से महादेव ने मुस्कुरा कर इतना ही कहा कि हे देवी हे वरानने हे बद्रे आपको ग्यात नहीं है कि हमारा ये एक मात्र ग्रह ही ऐसा नहीं है जहां पे जिवस्रुष्टी है वे महादेवी को चिंतामनी ग्रह से बाहर लेकर आए उन्होंने एक विस्तृत ब्रम्हांड महादेवी को दिखाया कि ये सामने जो आप ब्रम्हांड देख रही हैं, उस ब्रम्हांड में करोडो तारे हैं, करोडो गुरह हैं, उसके उपर असंख्य जिवस्रुष्टी जो है वो विद्यमान है, उनके पास मेरी उर्जा चीरकालीन समय तक न रखने के लिए मैं कैलास जाता हूँ, वन-pointed concentration यानि कि एकाग्रचित के साथ समाधी में मैं उतर जाता हूँ, ताकि जो भी हमारा पूरा ब्रम्हांड है, जो संचालित हो रहा है, उसके उपर मेरी कृपा परकरार रहे, महादेवी दुख और हताशा के concept से अनजान थी, अ और उसी वक्त महादेव ने उनसे कहा कि मुझे कैलास जाना होगा, महादेवी ने उनसे कहा कि ये कैसा संभव है महादेव, मुझे तो पता ही नहीं है कि दुख क्या होती है, पीडा क्या होती है, हाँ मुझे विरह की भावना वियोग पता है, क्योंकि जब आप यहां से कै लाश गमन करते हैं, उस वक्त पे मैं योग जो है वो सहती हूँ, उसके अलावा मुझे और कोई भावना के बारे में नहीं पता, तब महादेव ने उनसे कहा कि पीड़ा जो है वो अनुभूती उसकी की जा सकती है, उसको देखा नहीं जा सकता, आप सुख जो है उसे देख स चक्र क्या होता है वो देखना है, उसी समय हवा जो चल रहे थी वो थम गई, उसी समय सारे जो ग्रहनक्षत्र थे वो जैसे एक समय थम जाता है, उसकी तरह वो सारे ग्रहनक्षत्र जो थे वो अपनी जगापर स्थीर हो चुके थे और महादेव ने महादेवी को इतना ही कह कि हे वरानने आपको अनुभूती तक नहीं है आपको अनुमान तक नहीं है कि आपने क्या कह दिया जहां पे शक्ती जो है वो प्रॉमिनेंट रहेंगी और महादेव ने उस समय पे तै किया कि महादेवी को कैलाश ले जाया जाए उन्होंने देवी से कहा कि मैं आपको एक ऐस गटना के दर्शन कराऊंगा जो आपके अलावा किसी और को प्राप्त नहीं होंगे, किसी भी कल्प में। अपने आसन पर से उठकर महादेवी को इतना ही कहा कि अब आप जिसके साक्षी बनने वाली हैं, वो कहीं कल्पों के बाद एक बार ऐसी गटना होती हैं जो देख पाएंगे आप और हर बार इस गटना के दर्शन आपको ही होंगे। उस वक्त पे महादेवी बहुती ज़्यादा डर गई। उस वक्त तक उन्हें डर क्या होता है, भई क्या होता है ये मालूम नहीं था। महादेवी ने कहा कि महादेव मुझे कुछ हो रहा है, मुझे बेचे नहीं हो रही है, मुझे पता नहीं इसे क्या नाम दूम है और महादेवी ने उन्हें अपने आलिंगन में ले लिया और शांत करने की कोशिश की प्रयास किया लेकिन हो नहीं पाया। और उसी वक्त पे जब समय आ चुका था महाप्रलाई का जिसे आज की तारिक में हम destruction कहते हैं या फिर अगर शास्त्र की भाषा में बात करें तो उसे transformation का नाम दिया गए परिवर्तन का नाम दिया गया है महादेव ने महादेवी को उलग करके इतना ही कहा कि अब आप महाप्रलाई की साक्षी बनने वाली हैं उन्होंने उस महाप्रलाई को देखने के लिए देवी मा को दिवेद्रश्टी दी उनके ललाट के उपर स्पर्ष किया और दिवेद्रश्टी प्रदान की दूर हो गए वे महादेवी से बहुत दूर चले गए और महादेवी को फिर भी महादेव बहुत नस्दीक लग रहे थे और उसी वक्त पे महादेव ने अपने इंत्रिशूल से डमरू को अलग किया और डमरू बजाना शुरू किया। जैसे जैसे डमरू बच्चता गया उस डमरू से जो नाद उत्पन्न हुआ वो साथ करोड अलग-अलग मंत्र का प्रादुर भाव हुआ और ललिता सहस्टना में बहुत ही सुन्दर एक श्लोक है जो महातांडव की साक्षिनी है जो एक मात्र महादेवी जिन्होंने महातांडव देखा हुआ है महाप्रलय देखा हुआ है महेश्वर महाकल्प महाकल्प के अंत में महेश्वर जब महातांडव करते हैं उनकी जो साक्षिनी है वही है महादेवी और इसी वज़े से ललिता साशन नाम में महादेवी का एक नाम दिया गया है महातांडव साक्षिनी क्योंकि महादेवी ही वो है जो महामंत्रा, महायंत्रा, महातंत्रा, महासना, महायागक्रमाराध्या, महाभैरवपूजिता माही स्वयम महामंत्र है माही स्वयम महायंत्र भी है और माही महातंत्र भी है तो महादेवी ने जब ये पूरा महातान्डव देखा वे बहुत ही ज़दा डर गई थी महातान्डव जैसे जैसे आगे बढ़ता जा रहा था वैसे वैसे जो समस्त ब्रम्हांड था, वो महादेव के देह के उपर विद्यमान हो रहा था, करोडो ग्रह जो थे वो आके जैसे एक फूल होते हैं, पुश्प जैसे होते हैं, वैसे उनके देह में आके विराजमान हो रहे थे, विद्यमान हो रहे थे, दीरे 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 समय जो है उसका नाश हो गया और समस्त स्रिष्टी समस्त ब्रम्हांड महादेव के अंदर आकर विराजमान हो गया और उसके बाद स्वें महादेवी जो थी वो भी महादेव के अंदर विराजमान हो गई और जब ये महाप्रलाई की क्रिया पूर्णा हुई उस वक्त पे फिर से शुरू हुआ स्रिजन और समस्त ब्रह्मान का उसकी उत्पत्ति हुई और महादेवी को दुख, हताशा और पीड़ा क्या होती है ये समझाने के लिए महादेव ने उनको पंच महाभूत के शरीर में जनम लेने के लिए प्रार्थना किये महादेवी दक्ष प्रजापती और देवी प्रसुती के वहाँ पे उनका जनम हुआ और आप जानते ही हैं देवी सती जी ने अपने आपको आत्मविलोपन किया था यज्यकुन में बसमिबूत होकर वो पहला कल्प था जहाँ पे अगनी का प्रादुर्भाव हुआ था उस वक्त तक उस समय तक अगनी थी ही नहीं अगनी देव थे ही नहीं तो सती जी जब उन्होंने आत्मविलोपन किया फिर से महादेव के साथ एकाकार हुए उस वक्त पे देवी माने कहा कि महादेव जब तक मैं चिंतामनी ग्रहु में थी तब तक तो मुझे पता ही नहीं जीवन होता है जीने के लिए और मुझे उपाई बताईए मेरे बच्चों के लिए मेरे संतान के लिए मैं कैसे उनको राहत दे पाओं महादेव ने कहा कि जो मैंने महातांडव के वक्त दमरू बजाया था और उस वक्त पे जो महातांडव किया था उस तांडव के दोरान जो मंत्र का प्रादुर भाव हुआ था, अगर उन 7 करोड मंत्र में से कोई एक मंत्र भी अगर इंसान जो है वो पूरा जीवन जपता रहेगा, अगर सोर्स के साथ, मूल के साथ, यानि कि स्रोत के साथ जुड़ा रहेगा, तो उसे अपने पीडा से मुक्ति दिलाने के लिए जो है आपको मंत्र शास्त्र का सहरा लेना पड़ेगा और महादेवी ने कहा कि महादेव मैं डरी हुई थी मेरे अलावा किसी ने आपका महातांडव देखा नहीं मैंने साथ करोन मंत्र को नोटीस भी नहीं किया देखा तक नहीं तो मैं कैसे उस मंत तांडव जो महातांडव से अलग रहता है महातांडव महाप्रलाई के वक्त किया जाता है बाकी तांडव के भी अलग-अलग प्रकार है उसमें से एक तांडव जो है जो महादेव अपने सौम्यों भाव में करते हैं जब उल्लासित होते हैं तब करते हैं वो है आनंद ता और जो रिशिमुनी उस वक्त तक निर्गून परब्रम्म की उपासना कर रहे थे यानि की निराकार स्वरुप की उपासना कर रहे थे उन्होंने उन मंत्रों को देखा। रिशि कंकोल जो है वो भगवान उच्छिष्ट गणपती का जो नवान मंत्र है उनके वो मंत्र द्रश्टा है तो ऐसे ही हम अलग-अलग मंत्र जो है वो महादेव के माध्यम से प्राप्थ हुए और इसी वज़े से महादेव को आदी गुरू की संग्या दी गई आदी गु होते हैं कश्यप, वशिष्ट, भारदवाज, रिशियत्री ये सभी रिशिमुनी उन मंत्रों को लेकर हमारे भूलोग पर आए और यहाँ पे मंत्रों का प्रचार हुआ और तब जाकर हमें मंत्र का पूरा जो शास्त्र है वो प्राप्थ हुआ चाहे वो तांत्रिक मंत्र ह हो या फिर वेदिक मंत्र हो ये सभी मंत्र के सबसे पहले जो रचईता थे वो स्वे महादेव ही थे और इसी वज़े से शास्त्रों में मंत्रों को शब्द ब्रम्ह की उपमा दी गई है, संग्या दी गई है, नाद ब्रम्ह और वही है मंत्र तो लोग जब मंत्र की बात करत है न तब हम ये बताना भूल जाते हैं कहीं न कहीं कि मंत्र का प्रादुर्भाव कोई शास्त्र से नहीं हुआ कोई हिशी मुनी से नहीं हुआ बेजिकली वो महादेव से हुआ और फिर उसको शास्त्र में ढाला गया परग जी आपने हमें ये बताया कि मंत्र कहां से आए बि या किसी ग्रे का बीज मंत्र हो, सब वहीं से आया क्या कुछ ऐसे मंत्र होते हैं जिनसे इंसान का पर्सनल कोई फायदा हो जाए जैसे किसी को concentration बढ़ाना हो, focus बढ़ाना हो या फिर किसी को पढ़ाई में मन नहीं लगता, पढ़ाई करने में मन लग जाए वैपार विद्धी मंत्र, तो क्या ये सच है और इनके फायदे होते हैं ये मेरा question है, दूसरा मेरा आपसे, मंत्र के प्रकार जैसे कुछ हमारे वैदिक मंत्र है, साबण मंत्र भी होते हैं और कुछ तांतरिक मंत्र भी होते हैं तो हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए? ओके, सो साथ करोण मंत्रे जो में प्राप्त हुए, तांडव के दोरान, वहाँ पे महादेव ने हमें वेदिक मंत्र, तांत्रिक मंत्र दिये, फिर एक समय ऐसा आया जहाँ पे कल्यूग शुरू होने वाला था, और एक साधक थे, उपासक थे, जो महादेव की साधना कर रहे जो ओम्त्रेंबकम्यजामहे, सुगंधिम्पुष्टिवर्दनम, उरवारुकमेवबंधनान, वत्त्योर्मुक्षेमामृताथ, ये मंत्र का जाप कर रहे थे, और काफी सालों से उनकी साधना जो है वो चल रहे थी, महादेवी और महादेव दोनों विचरन के लिए निकल कि ये जो साधक है, वो कई सालों से साधना कर रहा है, तो महादेवी तो मा है, उनको दया आ गई, अपने बेटे के उपर की, उन्होंने महादेव से बिंती की, कि महादेव ये मेरा बच्चा कितने सालों से, मेरी जो संतान है, वो कितने फर्षों से आपकी उपासना कर रहा आप फिर भीन को दर्शन देने के लिए क्यों नहीं जा रहे हैं। महादेव ने उनको कहा कि ये साधना तो मेरी कर रहा है। लेकिन जो मंत्र का उच्चारण ये कर रहे हैं, उस मंत्र के उच्चारण में एक छोटी सी क्षती है। जहां पे वो अपने आत्मा के अमरत्व की मांग नहीं कर रहे हैं। क्योंकि महामृत्युँ जा आत्मा की अमरत्व के लिए, उसका जो एक प्रभाव रहता है, आत्मा को चीरकाली बनाने के लिए, उसको आधियाद में उन्नती के पत पर ले जाने के लिए, उस हितु के साथ उपयोग में लिया जाता है। तो महादेव ने ख़ा कि सिर्फ एक छोटे से वण्न की गलती की वज़े से एक छोटी सी चूक की वज़े से ये साध़क मेरी कृपा जो है वो प्राप्त नहीं कर सके गलत उचारण कर रहा है तो महादेवी ने कहा कि महादेव आप इतने कठोर कैसे हो सकते हैं इतने निश्ठोर कैसे हो सकते हैं कई करोडों बच्चे में रहसे हैं कई संतान मेरी ऐसी हैं जो जाने अन जाने में भूल कर रही होगी गलती या कर रही होगी लेकिन क्या इसका अर्थ ये हुआ कि उनको फली नहीं प्राप्त होगा और उस वक्त पे महादेव ने कहा कि महादेवी समय आ चुका है जब हम कलियू को शाबर मंत्र दे उस समय पे महादेव ने जो हमारे वेदिक मंत्र थे जो हमारे सारे अलग-अलग प्रकार के तांत्रिक मंत्र थे उनमें से बहुत सारे मंत्रों को कीलित कर दिया कीलित करना यानि लॉक करना तो उसे अनलॉक करने के लिए यानि कि निश्कीलित करने के लिए शाप विमोचन की प्रक्रिया दी गई जैसे कि आपको सबको पता है कि गायत्री मंत्र की अगर साधना करनी है विदीवत साधना तो उसके लिए गायत्री मंत्र को सबसे पहले शाप विमोचन विधी से हमें गुजरना होता है जहां पे हमें अलग-अलग रुशी मुनियों के द्वारा जो lock लगाया गया है गायत्री मंत्र के उपर उसे unlock करना पड़ता है ये lock इसले लगाया गया है क्योंकि ये बहुत powerful मंत्र है बिल्कुल क्योंकि जैसे अकर किसे इनसान के हाथ में nuclear bomb आ जाए तो क्या होगा उसको password चाहिए फिर बिल्कुल वो password बाने के लिए से powerful बनना पड़ेगा 100% तो mantra is like a nuclear bomb आप उसका उपयोग किस intention के साथ कर रहे है वो जादा matter करता है हमारी बात हो रही थी कि mantra का दुरूपयोग बहुत बार होता है तो जो negative उर्जा की हम बात करते ना कि ये गलत चीजों के लिए उपयोग में लिया जाता है या इसकी कोई एक image जो reputation है वो गलत हो चुकी चाहिए तंत्र की बात करे शाबर मंत्र की बात करे उस समय पर हमें ये याद रखना बहुत जरूरी है कि मंत्र या फिर कोई भी विदिविधान कभी नकारात्मक होते ही नहीं किस उद्देश्य के साथ उसका उपयोग किया जा रहा है वही स्यादा method करता है जैसे की nuclear energy नकारात्मक नहीं है उसका उपयोग electricity लाने में भी किया जा सकता है और nuclear bomb बनाने के लिए भी किया जा सकता है यह इनसान के उपर depend करता है कि वो उसे कैसे use करना चाहता है उनके अंदर energy है आप उसे use कैसे करो या नि जो साधक है उनकी intention में अच्छा या बुरा होता है यह intention के उपर ही सारी चीज़े based होती है आपका हेतु क्या है अपका उदेश ये क्या है तो उस समय पे महादेव ने शाबर मंत्र हमें दिये क्योंकि जो मंत्र को lock कर दिया था उससे unlock करने की method कम लोगों के पास थी और वो जो जो ज्यान था वो जो सिद्ध गुरु थे उस समय पर उनको प्रदान किया गया ताकि ये जो उर्जा है पावरफुल उर्जा है उनको एक वास्तविक गुरु शिश्य संप्रदाई के माध्यम से आगे पहुँचाया जा सके लेकिन शाबर मंत्र इसलिए दिये गए क्योंकि इस लाइक OTP वन टाइम पासवर्ट जो भी इनसान अपने जीवन में अपनी material desire ज्यादा तर जो होता है शाबर मंत्र का उपियोग वो material desire यानि की भहुतिक सुक्सुविधा की पूरा होती के लिए ही उसे उपियोग में लिया जाता है तो शाबर मंत्र को इसलिए लाया गया क्योंकि जो भी इनसान जो भी मनुश्या अपने जीवन में असुविधा या फिर जो भी दुख या फिर पीड़ा है उसे पीडी था है तो उससे बाहार निकलने के लिए उसे एक temporary password मिल जाए temporary प्रयोग मिल जाए और इसी वज़े से शाबर मंत्र दिये गया और शाबर मंत्र का विधान ही यही रहता है अगर आपने किसी एक गुरू के पास शाबर मंत्र लिया है तो उसे एक निश्चित संख्या में जाप करना होता है उसके ना कोई वेदिविधान रहता है जैसे कि हमारे वेदिक मंत्र या फिर तांत्रिक मंत्र जो रहते हैं, उसे जागरित करने के लिए अलग-अलग प्रकार के स्टेप्स होते हैं, लेकिन शाबर मंत्र में ऐसे एक भी स्टेप्स नहीं होते हैं, उसे आप सिर्फ एक स्थान पर बैठ कर जो आपके गुरू के पास से भी दिविधान आपको प्राप्त हो हैं, जो सूचना आपको प्राप्त हुई हैं, उसे फॉलो करके आप उस मंत्र को जागरित कर सकते हैं, और उसे अपने जीवन में उपियोग में ला सकते हैं. जो हमारे मंत्र हैं, आपने बताए काई सारे स्टैप होते हैं, उसे जागरत करने के. तो इस पे तो मैं रोशनी आप से डलवाऊंगा, ताकि अगर जैसे ओडियन्स में कोई करना चाहें कोई मंत्र को, तो वो कर सके हम लास्ट में आप से फिर से पूछेंगे. कोई साबर मंत्र आप बोल के बता सकते हो, ताकि लोगों को डिफरेंस समझ में आ जाए कि उनके प्रनेंशेशन में क्या डिफरेंस जैसे ओम नमश्यवाय है, आम तोर पे ओम रहते हैं, नमाय शांस्रकत रहती है, शाबर मंत्र में हिंदी रहती है, तो एक कोई मंत्र जो को याद हो, जो आप बता दोगी, ताकि आउडियन्स को समझ में आ जाए कि कैसे डिफरेंट है, श्री गुरुचा रना सरोजरज निजमनमुकुरु सुधारी, अरना उरा गुबल अभी मला जसु, जोदा यकुफल चारी, तो अनुमान चालिसा शाबर मंत्र है, बजरंग बूस्ट अब चाहिए होता है, जो ये ब्रह्मना में रहते हैं, कि कोई नेगेटिव एंडिटीज हैं, या फिर ये है, वो है, कुछ भी, ये ब्रह्म में रहते हैं, जो लोग, उनको अपने मन को साबूत करने के लिए, हनुमान चालिसा आदिकाल से जो है, वो आदिकाल से शाबर मंत्र के लिए गुरू से आता है, गुरू को होना जरूरी, पर हनुमान चालिसा तो बच्चे भी पढ़ रहे हैं, बिल्कुल, क्योंकि हनुमान चालिसा इस लाइक एंसाइकलोपीडिया, एक ओपन गरंथ, जिसे खोलने के लिए कोई ताला या चावी की जरूरत न हमारे पास तीन तांत्रिक ग्रंथ हैं, जो है रूद्रेयामल तंत्र, महानिर्वान तंत्र और तंत्र राज तंत्र, ये तीन तांत्रिक ग्रंथ हमारे पास है, जो स्वए महादेव ने हमें दिये थे, लेकिन शाबर मंत्र का कोई शास्त्र या कर कोई ग्रंथ है नहीं, औ और उसे इसलिए नहीं लाया गया क्योंकि महादेव यही चाहते थे कि गुरू और शिश्य की परमपरा में वो आगे उतरें और फिर जाके सिद्ध हो आज की तारिख में यह बात लग है कि आपको बहुत सार किताबे मिल जाएंगी लेकिन कोई किताब मूल शास्त्र नहीं है तो हिताव यही रहता है कि जब आप शाबर मंत्र या तो किसी गुरू के पास से प्राप्त हो या तो फिर आपके घर परिवार में आपके लीनियेज में आपके परिवार में आपके खांदान में कोई सदस्य जिन्होंने बहुत समय से शाबर मंत्र का प्रयोग किया हो वहा पता नहीं है ना क्या होने वाला है कैसे होने वाला है चीजे तो आप एक raw energy को ऐसे यूज नहीं कर सकते तो इसी वज़े से आपने जो प्रशन पूछा कि बहुत सारे शाबर मंत्र ऐसे हैं प्रेयोग ऐसे हैं जो open में हैं यानि public में हैं नुमान चाली सार बजरंग बार ये बहुत powerful प्रेयोग है जो openly इसका आप चांट कर सकते हैं उसका कोई भी दुष्प्रभाव नहीं होता लेकिन दूसरे जो भी प्रेयोग हैं दूसरे जो भी मंत्र है उसके लिए beneficial यही रहेगा कि आपको किसी गुरू के पास से प्राप्त मान लिजी ऐसे परग जी कोई गु आने के लिए यह है या शादी के लिए या education के लिए ऐसा कोई मंत्र शाबर मंत्र शाबर मंत्र तो मैं नहीं कह सकूँगा लेकिन जो साधना है मूल वो मैं आपको पता सकता हूँ और यह साधना ऐसी नहीं कि आपको सिर्फ संपत्ति धन दानिया सुक्षूिदा यही सारे चीज़ देगी आपको आध्यात्मिक उन्नती भी देगी जो मेरे गुरू है उमस्वामी उन्होंने एक बहुते सुन्दर पुस्तक आप उसे शास्त्रक है सकते हैं जिसका नाम है The Ancient Science of Mantra उसमें तीन साधना दी हैं सबसे पहली साधना गनपती की उसके बाद गायतरी उसके ब आना जाएगा क्योंकि श्री सुक्तम इस ओन फ्रोमिनेंट प्रयोग एक ऐसी साधना है जो साधना आपको अगर आप श्री विद्या पत पर आगे बढ़ रहे हैं तो आपको वो करना अतियावश्यक है अपने श्री विद्या साधना बोल दी हैं समझ में नहीं आएगा कई तो आप थोड़ एक्स्प्लें करिए क्या है यह जो हमारी दस महाविद्या है काली तारा महात्रिपूर सुंद्री चिन्नमस्ता बगला मुखी त्रिपूर भहरवी मातंगी वगरा वगरा यह दस महाविद्या में से जो तीसरी महाविद्या है वो है महात्रिपूर सुंद् और ललिथा महात्रिपूर सुंद्री भी कहा गया है तो I was reading a wonderful book जिसका नाम था दस महाविद्या तंत्र महाशास्त्र रिटन बाई तंत्राचारिया पंडित राजेश दिक्षित जी उसमें ये बात मैंने पढ़ी थी कि सबसे पहली महाविद्या जो थी वो महात्रिपूर सुंद्री थी उसके बाद दो विद्याओं का प्रागट्य हुआ जो थी काली और तारा उसके बाद बाकी की महाविद्याओं का प्रागट्य हुआ तो मूल जो तीन महाविद्या है वो महात्रिपूर सुंद्री, काली और तारा ही है उसके बाद अलग-अलग महाविद्याओं का प्रागट्य हुआ तो जो शोडशी है यानि कि जो महात्रिपूर सुंद्री मा है उनकी जो सरोच तंत्र साधना है वो है श्रीविद्या साधना जो भी साधक तंत्र साधना के मार्ग पर आगे बढ़ रहे हैं, खास करके शाक्त तंत्र में, पांच प्रकार के तंत्र है, शाक्त तंत्र, शैव तंत्र, वैशनव तंत्र, गानपत्य तंत्र और सौर तंत्र, इसमें कुछ डिफरेंस? हाँ, शाक्त तंत्र में देवी, यानि कि जो फेमिनाइन एनर्जी रहती है, उनको इन्वोग किया जाता है, शैव में महादेव की एनर्जी को, वैशनव में भगवान विष्णु की और उनकी अलग-अलग स्वरूपों की एनर्जी को इन्वोग किया जाता है, सौर तंत्र म पर बगवान गणपती की अलग-अलग साधना की जाती है। श्री विद्या साधना पर आप दीरे दीरे सुरू करके वहाँ पर आपका पहुंचने का गोल होता है। मुलाधार चक्र ही हमारे मटिरियल डिजायर के साथ कनेक्टेड है। मुझे पैसा मिल जाए, मुझे ये सुक्सुविदा प्राप्त हो जाए, मुझे ये सामाजिक जो स्टेटस हमारा रहता है समाज का, सोशल स्टेटस प्राप्त हो जाए, मैं ये बन जाओ, मैं वो बन जाओ, ये जो इच्छाय रहती है हमारे मन में, उसके जो देवता है मुला जीवन में भोग और रहश्वर्य प्राप्त होंगे ही होंगे क्योंकि गणपती ही बुद्धी और रिध्धी के देवता है यानि कि इंटेलेक्चुआलिटी और वेल्थ रिध्धी सिद्धी रिध्धी बुद्धी दोनों नाम हैं तो बहुती सुंदर रिक्ष्लोक आता है लडिता सहस्ट नाम में महा भोगा महेश्वरिया महा वीरिया महा बला महा बुद्धी ही महा सिद्धी ही महा योगेश्वरेश्वरी जब भी कोई साधक साधना के पत पर शुरुवात करता है चलने की उस समय पर प्रत्येक साधक को सबसे पहले भोग और एश्वरिया ही प्राप्त होते हैं क्योंकि एक व्यक्ति उत्तम साधक तभी बन सकता है जब वो त्रिप्त हो जब वो सेटिस्फाइड हो अपने जीवन से तब तक तो वो उलजा रहेगा ना कि मुझे ये प्राप्त करना है मुझे वो प्राप्त करना है जब उसे सारी चीज़ों की प्राप्ती हो जाएगी उसके बाद उसे सिर्फ और सिर्फ इश्वर की ही कामना रहती है यही reason होता है चो लो पैसा कूप कमा लेते हैं फिर वो बापा बन जा दे हैं शादू बन जाते हैं इसकौन में चले जाते हैं बिल्कुल बिल्कुल वो तरफ्त हो गए हैं उन्हें सब कुछ मिलके हैं और यही reason था जो मेरे जीवन में 15 साल तक गुरू नहीं थे और 2021 में मेरे जीवन में ओम स्वामी आये और जब मैंने उनकी जीवनी पड़ी जब मैंने उनके संस्मरण पड़े इस truth पी टोल उसमें मुझे पता चला कि he was a millionaire वे Australia थे Canada, US, UK वहाँ पे उन्होंने अपना पूरा business का empire खड़ा किया था और इतना बड़ा empire खड़ा करने के बाद इतनी संपत्य इतना धन धाने इकठा करने के बाद उनको ये प्रतीत हुआ क्योंकि उनकी जो साधना थी वो बच्पन से चल रही थी 8-9 साल की उम्र से और 30 स साल की उम्र में उन्होंने ये सारी कुछ चीज़े हैं वो छोड़कर उन्हेंने एक mail लिख दिया सिर्फ email कि अब मैं ये चीज़े छोड़कर मैं अपने मा को खोजने के लिए देवी मा की साधना करने के लिए मैं जा रहा हूँ और मुझे कुछ नहीं चाहिए अभी तो य ये सबसे बड़ा उदारण है हमारे पास कि जब एक इनसान के पास एक साधक के पास सब कुछ आ जाता है ना उस समय पर एक ही चीज़ की कामना बाकी रहती है वो है आदी पराशक्ति देवता जो भी आप नाम दे ले उसे पगवान ईश्वर जो कोई भी नाम तो परग जी की सुलवात इसले करने क्योंकि वो मुलादार है और जब गनपती की सुलवात आप करोगे ये साधना करोगे तो इसमें हमोमन 6-7 महिने का टाइम लगेगा बिल्कुल डिबेंड करता है का आप कौन से मंत्र को इन्वोक कर रहे हैं अच्छा यहाँ पर एक क्कॉशन आता मन करनी अनिवार्य है कारणी यह है कि जब तक आप गनपती और गायतरी की साधना नहीं करते अगर आपको अपने इस्ट मालूम नहीं है पता नहीं है तो इस्ट की प्राप्ती करने के लिए ही ये दो साधना की जाती है तो यह साधना स्पेसिफिक हैं अलग है आपको मंत्र म मंत्रा में विधिविधान के साथ दिया गया है कि उसको जागृत कैसे करना है उसकी आप साधना करें गायत्री मंत्र सबको बता है वक्रतुन्डे महा काया मंत्र busy में आईगा वक्रतुन्डे महा काया is like गंपति का एक चोटा सा आवाहन मंत्र आप कह सकते हैं को बुलाने के लिए लेकिन मंत्र जो रहता है जो जी से जागरत किया जाता है ये एक काइंड ऑफ श्री गनेशाई नमा जो मंत्र है आप वक्रतुन्द महाकाय को एक श्लोक की कैटेगरी में रख सकते हैं श्लोक और मंत्र दोनों अलग होते हैं तो स्वस्ति वांचन जो है बहुत सुंदर श्लोक है तो परक जी जितना मैं समझ पाया हूँ कि गनपती से आपको शुरुवात करनी पड़ेगी जिसमें ओम श्री गनेशाई नमा एक मंत्र है इसके अलावा और भी मंत्र होते हैं गनेश जी के बिलकुल होते हैं जो हम किताब की बात कर रहे हैं इंश आलिस दिन की साधना करने का ने नहीं लिया तो इस एक मंत्र का जो मैंने उच्चारण किया जिस मंत्र का प्रति दिन आपको तीस माला जो है वो करनी होती है और सवा लाख जो है उसका जागरित होने का एक नमबर दिया गया है कि सवा लाख बार उसका उच्चारण जो है आप दस माला करना चाहो दिन में तो दस भी कर सकते हैं तो दिन बढ़ जाएंगे अगर आप मानली जी यह दस माला कर रहे हैं तो सवा लाग को जागरित करने में 125 दिन आपको लग सकते हैं ओके ठीक है, डन, यहाँ पे गनपती सादना हमारी पूरी हो गई, उसके बाद हम नेक्स्ट आते हैं गायत्री सादना पे, उसमें क्या करना होता है? गायत्री सादना में जो सवेतुर गायत्री मंत्र है, ओम भुर भुवस्वा तच सवेतुर वरेणियम भर्गो देवस्यदी मही दियो यो नहा प्रचो दयात। गायत्री मंत्र ये जो है, उसे जागरित करने के लिए बहुत सारे अलग-अलग स्टेप्स हैं। एक शाप विम अगर वो आपके लिए बहुत लंबी विदी हो रही है, तो इसी पुस्तक के अंदर शाप विमोचन के बगैर भी आप इस मंत्र को कैसे जागरित कर सकते हैं, उसका विदी विदान दिया गया है। तो गायत्री मंत्र को जागरित करने के लिए minimum requirement सवालाग हो है। सवालाग अगर वो गायत्री देवी, यानि जो वेदमता गायत्री है, उनके ऊपर सिर्फ उनकी ही साधना करना चाहते हैं, तो वो 32,030,000 महा अनुष्ठान जो रहता है वो भी कर सकते हैं। और सिर्फ जो आगे बढ़ना चाहते हैं, जो अपने इष्ट की और आगे बढ़ना चाहते हैं, जो ये चाहते हैं कि मुझे मेरे इष्ट चाहे कृष्ण हो, राम हो, महादेव हो, पगवान विष्णु हो, उनकी प्राप्ती हो, तो साधक ये दो साधना करने के बाद अपने इस्ट की प्राप्ती जो है वो कर सकते हैं उसके बाद थार्ड स्टेप में आपको एक गुरू की जरुत पढ़ेज़ी नहीं वहाँ पे भी आपको गुरू की आवशक्ता नहीं है देखिए आज की तारीख में एक योग्य गुरू की खोज करना बहुत कठीन है और बहुत ही कमर्शलाइज़ युग है आज का तो आपको एक ऐसा गुरू प्राप्त हो जो मंत्र साधना के मार्क पर आपके आधियां में एक उन्नती सुनिश्चित कर पाए ये बहुत कठीन है इसके लिए शास्त्रों में ये कहा गया है कि जो हमने एक शुरूवात में कथा सुनाई महादेव को आधि गुरू कहा गया है जब एक साधक अपने अंतरात्मा में विराजमान आधि गुरू को महादेव को जागरित कर लेता है उस वक्त पे उनके गुरु जो है उनकी अंतरात्मा ही हो जाती है इसी वज़े से जिनके पास गुरु नहीं है उन्हें कहीं भटकने जाने की जरूरत नहीं है उन्हें सिर्फ और सिर्फ गुरु जो मंत्र है जो इसी पुस्तक में दिया गया है ओम गम गुरवे नमहा ये मंत्र का पूर्णा अनुष्ठान जो है पूर्णा साधना अनुष्ठान पूरश्चरण तिनो एकी वर्ड है तो ये जो साधना है वो करनी होती है ताकि आगे बढ़ने के लिए आध्यात्मिक मार्ग में उन्नती पाने के लिए उनको एक दिशा प महादेव ही प्राप्त करा सकते हैं अगर उनके फिजिकल फॉर्म में गुरू नहीं है तो ये तीन साधना करने आपके लिए बहुत आवश्चक है अगर आपके जीवन में एक ओलेडी गुरू है जो आपको मंत्र साधना के मार्ग पर लेके जा रहे हैं तो फिर गुरू सा आगे के जीवन में चाहे मुझे महादेवी की तंत्र उपासना करने है या क्या करना है कौन से स्वरूप को मुझे आराधना है पूजना है उसकी क्लैरिटी ये तीन स्टेप के बाद पर आपको खुद बखुद हो जाता है ये खुद बखुद क्योंकि अगर आप सिंसारि नहीं है क्योंकि वेद माता है वो वेद माता यानि हमारे जो चार वेद हैं रिगवेद, सामवेद, या जुरुवेद, अधर्ववेद वहाँ पे जो मंत्र प्राप्त हुए है हमें चाहे वो स्वस्ति वांचन की बात हो या फिर कोई भी एक्सवाइज़ मंत्र श्लोक की बात हो उनकी जननी जो है वेद माता जो है वो गायत्री है तो जैसे हम एक लेखक को एक राइटर को रॉयल्टी देते हैं वैसे ही कोई भी मंत्र का अनुष्ठान करने से पहले कोई भी मंत्र की उनका उप्योग करने से पहले साधना करने से पहले वेद माता गायत्री को इ जादा बेतर समझाएंगे जैसे कि गनपती साथना में मूलाधार को बेसिकली एक्टिवेट कर रहा है अपने मूलाधार हमारे हमारे जन्नांगों के पीछे का चक्र होता है और बड़ेची कता रमायन में है कि हन्मान जी की पूछ में आग लगती है ठीक है तो ऐसे ही आग ल देखेए यह पूर्ण सत्य नहीं है क्योंकि कोई भी नई यात्रा चाहे आप अपने परस्नल लाइफ में शुरू करे प्रोफेशनल लाइफ में शुरू करे शुरू आतमें आपको एक नर्वसनेस होती है उस नर्वसनेस को आप भई का नाम नहीं दे सकते तो गनपती पैदा होंगे आपके मन में लेकिन आपको चलते रहना है रुकना नहीं है बाकी ये कहीं पे लिखा नहीं गया या फिर ये कहीं पे भी अनुभूती की बात भी नहीं है ना तो मैंने इस चीज का अनुभू किया है कभी कि डर नहीं लगता डर तभी लगता है जब आप कुछ गलत काम करते हों तो अगर आपका intention साधना करने के पीछे का कुछ अलग तरीके का है आपका उदेश्य ही कुछ अलग है तो डर लग सकता है कि देवता नाराज हो जाएंगे यह हो जाएगा मैं मंत्र का या फिर उसके एनरजी का गलत तो इस्तमाल गलत उपयोग कर रहा हूं लेकिन अगर आप सत्य के मार्पर चल रहे हैं तो डरने की कोई बात नहीं हाँ यहाँ पे एक बात याद रखना बहुत ज़रूरी है परिक्षा दो आएंगी क्योंकि मुझे याद है एक किस्सा when I was doing my own सादना गनपती सादना मैंने रात को संकल्प लिया और विधी यह रहते है कि जब आप आपकी सादना आपका मंत्र जब शुरू होने वाला होता है जिस दिन से उसके एक दिन पहले आपको वीधमाता गायत्री से पर्मिशन लेनी पड़ते है आग्या लेनी पड़ते है तो मैंने अलड़ी वो प्रक्रिया कर ली थी और दूसरे दिन से मेरी सादना जो है वो चुरू हो गया और मेरा दस साल से स्लिप दिस्क का एक इश्यू जो है वो चलता आ रहा है लेकिन उस particular परेशानी ने कभी मेरी सादना की यात्रा को रोका नहीं क्योंकि मैंने अपने आपको कभी सीमित करके नहीं रखा मैंने यह नहीं सोचा कि अरे मैं जमीन पर नहीं बै पर आगे पढ़ना है चाहे मुझे देवता ने जो भी अवसर दिया है उस अवसर को उपयोग में लाना है उसे यूटिलाइस करना है और इसी हेतु के साथ मैं सालों से कुर्सी पर बैठकर ही सादना करता हूँ मैं यग्य जो है वो भी आज की तारीख में कुर्सी पर बैठकर ही करता हूँ जो चीज matter करती है वो आपके भाव आपके श्रद्धा आस्था समर्पन भक्ती यह matter करता है कि आप कितनी ज्यादा intensity के साथ तिवरता के साथ देवता को बुला रहे उनको आवाहन दे रहे हैं उनको पुकार रहे हैं तो जब ये ऑगस्ट की बात है जुलाई का एंड चल रहा था और मुझे ऑगस्ट में कही ट्राविल करना था 2023 में इसी साल में इसी वर्ष में तो मेरा दिन शुरू हुआ और सुभे से मेरी ये हालत थी कि मैं बैट नहीं पा रहा था हालत इतनी खराब हो चुकी जैसे जैसे दीन बीटता गया मेरी ममी ने मुझे से पूछा कि परक आज आपकी रात में साधना शुरू होने वाले कोई ममी को पता था कि मैं रात को बैटने वाला था साधना के लिए रात को मंत्र जप रहता है और सुबह मैं यग्या करता हूँ तो मैं बैटने वाला था रात को साधना के लिए और कंडिशन ऐसे थी कि मैं बैट पर से उठ तक नहीं पा रहा था करवटे नहीं ले पा रहा था और उस कंडिशन में ममी ने कहा कि आप कैसे कर पाएंगे आप छोड़ दीजिए ये संकल्प मैंने कहा ममी अब तो मैंने संकल्प ले लिया अब चाहे कुछ भी हो जाए ये करके रहूँगा चाहे भगवान को जो परिक्षा लेनी हो ले ले मेरे संकल्प की मेरे एक द्रिढ निर्धार की परिक्षा लेकिन मैं करके रहूँगा और मैंने उस रात मैं बैठा साधना के लिए और वो साधना थी वो डेट गंड़े की थी और सुबह एक गंड़े का यग्य तीन दिन तक मैंने बहुत ही जादा परिशानी भुकती तीन दिन तक मैं सिर्फ और सिर्फ जैसे दैसे करके बैठ पा रहा था और बहुत ही जादा पेन के साथ मैं अपनी साधना कर रहा था लेकिन मन में सिर्फ एक ही निष्चय था, एक ही निर्धार था, कि चाहे कुछ भी हो जाए, साधना रोकनी नहीं है, और वो साधना जैसे जैसे आगे बढ़ती गई, चौथा दिन आया, पाच्वा दिन आया, दिरे दिरे कोई दवाई के बिना, कोई भी चीजों के बिना, मे जब भी आप किसी उर्जा को जागरित करने की कोशिश करते हैं, वो उर्जा पहले आपकी ये परिक्षा लेगी कि ये अपने संकल्प पर टिक पाता है या नहीं टिक पाता, जब आप सीरियस होंगे उस वक्त की बात कर रहा हूं, ये नहीं कि हमने सिर्फ पांच दिन या दस दिन जो है वो एक साधना कर ली, एक चोटी सी, जब आप इस मार्क पर बहुत लंबे अर्से तक आगे बढ़ेंगे, तब वो उर्जा आपके संकल्प की परिक्षा लेने के लिए जरूर प्रयास करेंगी, और वही समय ऐसा होगा जहां पर आपको डटके रहना है, आप को हारना बिल्कुल नहीं है, अगर उस वक्त पे आप किसी ब्रह्म में पढ़ गए, किसी अंतरशद्धा में पढ़ गए, कि मेरे उपर कोई तंत्रविद्या करी गई, या फिर कोई काला जादू हुआ, मैं बैट नहीं पा रहा, मैं अभी तक तो पांच दिन पहले तो ठी मार हो गया, देखिये, यूमन माइन्ड जो रहता है न, वो सारी चीजों के बारे में सोचता रहता है, तो जब ऐसी कोई चीज़ें हमारे साथ होती है, आरे, किसी की बुरी नजर लग गई, ये हो गया, वो हो गया, लेकिन ऐसा होता कुछ नहीं है, 99% केसिज में, पूरे दुनिया की बात कर रहा हूँ मैं कोई काला जादू, कोई अभिचार क्रिया, कुछ नहीं होता, मन का वहम ही होता है लेकिन लोग सिर्फ और सिर्फ अपने स्वार्थ पूर्ति के लिए कुछ ना कुछ चीजे जो है वो क्रियाए कराते रहते हैं और कुछ-कुछ ना को सॉल्यूशन देते रहते हैं कि आप आपके उपर ये करा आए गया आपके उपर वो करा आए गया है आपके उपर मारण, मोहन, वशीकरण वगरा वगरा जो भी सारे टर्म्स है उसके इस्तमाल करके बड़े-बड़े भारे-बर्खम शब्दों का इस्तमाल करके उन्हें डराया जाता है और फिर वो इनसान एक ऐसे लूप में फस जाता है जहां से बाहर निकल पाना बहुत मुश्किल है वशीकरण का नाम लिया आपने अच्छा पहले मैं तो बताओ केस में यह आपका मन का वहम होता है बट जो एक परसेंट है क्या यह सच में ऐसी प्रक्रियाई हैं कि हम किसी और को वर्ष में कर लें या हम किसी और को जैसे मारन क्रिया किसी और को मार दें बैठ कर क्या यह पॉसिबल है तंत्र से देखिए हम सबने एक नाम सुना है चानक्या चानक्या जो थे वो बहुत ही बड़े तंत्र उपा सकते और जो अभिचार क्रिया है जो अच्छा पहले ये कलियर करना बहुत जरूरी है कि तंत्र और अभिचार क्रिया एक नहीं है क्योंकि तंत्र के बारे में जो भी मित जो भ अभिचार क्रिया यानि मारन मोहन वशीकरन, स्थनम्भन उच्छाटन, विद्वेशन तो ये जो छे क्रिया, जो छे कर्म जिसे शट कर्म बोला जाता है वो तंत्र का एक भाग अवश्य है लेकिन वही तंत्र नहीं है तंत्र एक बहुत ही ज्यादा विस्तृत टर्म है जिसे किसी एक सीमा रेखा में बांधना पॉसिबल ही नहीं है तो अभिजार क्रिया जो है वो उसका जो शास्त्र में जब लिखी गई थी यह सारी चीजे जब प्रयोग लाए गए वो इसी हेतु के साथ लाए गए थे कि एक तो आत्मसुरक्षा के लिए एक लोकल्यान के काम के लिए देखे काफी बार पहले के जमाने में यह होता था जो चानक्य के म बात कर रहे थे चानकिय के जो दुश्मन थे, उनके जो शत्रू थे, वो अपने राज्य को बचाए रखने के लिए बहुत सारी क्रियाओं का इस्तमाल करते थे उसमें से एक प्रयोग विश्कनिया का भी था, विश्कनिया यानि एक छोटी सी बच्ची को जनम के टाइम से थोड़ा थोड़ा यानि कि एक सुई के उपर जितना जहर आप देख पाए लगा पाए उतना जहर उस बच्ची को दिया जाता था और धिरे धिरे उसका डोसेज, उसके जो मात्रा थी वो बढ़ाई जाते थी एक समय ऐसा आता था जब बच्ची जो लड़की होती थी वो बड़ी हो जाती थी और उसके उपर कोई जहर असर ही नहीं करता था क्योंकि उसे इतना जहर दे दिया जाता था कि वो विश्कन्या बन जाते थे फिर और उस विश्कन्या का उप्योग दूसरे राजाओं को हराने के लिए किया जाता था तो इसी प्रकार से अपने राज्य की रक्षा के लिए चानक्या जो थे वो अभिचार क्रियाओं का उप्योग करते थे चाहे वो मारण, मोहन, वशीकरण, स्नंबन, उचाटन, विद्वेशन इन छे क्रियाओं में से कोई भी क्रियाओं की हम बात करें उनका उप्योग चान आज से 1200 साल पहले सनातन धर्म के उध्दान के लिए जिन्होंने बहुत सुदिर्ग काम किया था, वो थे आदिशंकराचारिया जी, और आदिशंकराचारिया जी एक समय पे सिर्फ और सिर्फ शिव की सत्ता में ही भरोसा रख ते थे, कि शिव की जो सत्ता है वही सरवोच है, बाकि सब सकता है उनके आगे छोटी है तो एक बार क्या हुआ कि किसी तांत्रिक जो शाक्त उपा सकता जो शाक्त तंत्र में आगे था उन्होंने आदिशंक्राचार्य जी के उपर मारन प्रयोक किया एक कता हमें ये प्राप्त होती है और उस प्रयोक के बाद पा रहे थे, ना चल पा रहे थे, कुछ नहीं हो पा रहा था, वे गए थे काश्मिर, शाक्त मत का खंडन करने के लिए, शाक्त मत यानि जो शक्ती के उपासक है, जो शक्ती में विश्वास रखते हैं, उनका जो मत रहता है, उनका जो विश्वास रहता है, उनका खंडन करने के लिए कि आप शक्ती में क्यों भरोसा रखते हैं आप शईव उमत में आ जाएए शाक्तमत का खंडन करने के लिए काश्मिर गये थे उस वक्त पे उनके उपर ये प्रेयोग हुआ जब ये प्रेयोग हुआ उनके उपर उस समय पे एक बुढिया उनके द्वार पर आई और शंक्राचारिय जी के शिश्य बहार आए उन्होंने मा से पूछा व्रिधा से कि आपको क्या चाहिए मा ने कहा भिक्षान ने दे ही उन्हें भिक्षा चाहिए लेकिन मैं बिक्षा आपके गुरुजी से ही लूँगी आपसे नहीं लूँगी तो शिश्य अंदर गये गुरुजी से कहा कि एक बुरिधा आई है मा आई है आपसे बिक्षा मांग रही है तो शंक्राचारे जी ने कहा कि उनको जाकर कहिए कि मेरे जो गुरु हैं, वो अपने विस्तर पर से उठ नहीं पा रहे हैं, उनमें शक्ती नहीं बची, और शिश्य यही संदेशा लेकर बाहर आए, रुद्धा से कहा कि मेरे गुरु ने आपको यह संदेशा देने के लिए कहा है, कि उनमें शक्ती नहीं बची, और गुरु को ये संदेशा देखर आओ और उसी वक्त शंक्राचार्य जी ने जब ये संदेशा सुना अपने शिश्य से तो आदिशंक्राचार्य जी भागते दोडते जो वृद्धा थी उनके चरणों में आकर गिर पड़े कि इतना बड़ा संदेश देने वाली आप स्वयम माधी पराशक्ती ही हो सकती है आप कोई सामानियस्त्री नहीं हो सकती और बाद में जो आदिशंक्राचार्य जी ने चिदानन्द रूपम शिवोहम शिवोहम कहा था कि मैं ही शिव हूँ वही आदिशंक्राचार्य जी ने आगे जाकर हमें जो आदि शंगराजारिया जी एक समय पर ये कहते थे कि मैं हे शिव हूँ चिदानन्दरूपम शिवोहम शिवोहम वही आगे जाकर ये कह रहे हैं गतिस्त्वम गतिस्त्वम त्वमे का भवानी कितनी सुन्दर बात है ये और वही शंकराचारिया जी बाद में हम एक जो बहुती सुन्दर श्लोक मिलता है कुपुत्रो जायत क्वचिदपी कुमाता न भवती कि एक पुत्र जो है वो कुपुत्र हो सकता है लेकिन माता कभी कुमाता नहीं हो सकती यानि कि मुझे मंत्र नहीं आते, मुझे तंत्र नहीं आते, मुझे पूझा आराधना कैसे करनी है वो मुझे नहीं पता मा मुझे तो सिर्फ इतना पता है कि एक पुत्र कु पुत्र हो सकता है लेकिन एक माता कु माता नहीं हो सकते तो इतने बड़े और सर्वस्रेष्ट उदाहरन हमारे पास है कि मारन क्रिया से यह हमारी बात शुरू हुई थी उनके उपर जो मारन क्रिया हुई फिर बाद में मा की ही कृपास है जब उन्होंने मा के सत्ता को स्विकारा उस पर उस खटना के बाद फिर वो मारन क्रिया का असर जो है वो खतम हुआ था, वो प्रभाव जो है वो खतम हुआ था, तो उस वक्त पे वो सारी चीजे काफी हद तक प्रवर्थमान थी, और आप कह सकते हैं कि पाठ सिखाने के लिए बोध देने के लिए ये चीजे करी जाती थी, या फिर कोई आपक पहुत सारे केसिस ऐसे हैं जहां पे लोग सिर्फ और सिर्फ प्रह्म में ही जी रहे हैं साइन्स जो विज्ञान है हमारा उसे बाइपॉलर नाम दे रहा है कि आप मल्टी परस्नालिटी डिसॉर्डर से भी पीडित हो सकते हैं सारे ऐसे मानसिक अवस्थाएं हैं जो हो सकती है कोई-कोई लोग ये मानते हैं कि हमारी आवाज बदल रही है किसी का बिहेवियर चेंज हो रहा है तो ये सारी चीजों के सिम्टम से नहीं एक बार जाकर किसी मनोविज्ञानिक के पास जाकर अपने आपको एक ट्रीटमेंट करवाईए दिखाईए ये चीजे ज्यादा अतर वही होती है मनोविज्ञान के साथ जुड़ी हुई चीजे ही होती है बाकी ये कोई ऐसी चीज़ कोई खिलोने का खेल नहीं है कि कोई भी आया और किसी ने भी कर दिया परग जी कोई ऐसा परस्टनल एक्सपीडेंस रहा है आपका तंतरवर्शी करन इसका नहीं क्योंकि मैं इसमें कभी गया ही नहीं कारण ये है कि उमस्वामी बहुती सुंदर बात कहते हैं कि जब आप साधना के पत पर आगे बढ़ रहे होते हैं उस पत पर मा सबसे पहले आके खिलोने देती है क्योंकि एक बच्चा चोटा बच्चा जो होता है अगर वो रोना शुरू करे तो मा सबसे पहले आकर यही प्रयास करे कि बच्चा चुप हो जाए बच्चे को क्या चाहिए, क्या वो खिलोने के लिए रो रहा है, उसे खिलोना दे दो, खिलोना यानि माया रूपी खिलोना, टॉइ, बेजिकली, सुक, सुविधा, एश्वरिय, भोग, विलास, सब्बत्ती, संब्धा, ये सारी चीज़े, अगर बच्चा उसी में खुश हो जाता है न, तो फिर वो मा को पुकारना बंद कर देता है, और फिर मा अपने काम में लग जाती है, तो यही चीज, यही बात, मेरे लिए भी मैटर करती है, मैं क्यूं अभिचार क्रिया में या फिर इन सारी चीज़ों में कभी गया ही नहीं, क्यूंकि वो मेरा दिही नहीं मेरा उद्देश ये वो नहीं है तो उमस्वामे जब उन्हें मा का साक्षातकार हुआ उसके बाद वे हिमालई से उतर आये थे उस वक्त की एक कथा है जो दरेन मेकर रिटन बाई साध्य वरिंदा उम उस पुस्तक में दी गई है वहाँ पे वे एक तांतरिक से मिले थे और ज आपका जो पास्ट है वो किन-किन चीज़ों के साथ connected है और कौन-कौन सी चीज़े आपके जीवन में हुई है तो जब उमस्वामे उनके पास गए तब तांतरिक ने स्वामे जी को देखा और तुरंद बाद उन्होंने अपना जो एक hall था रूम था वहाँ पे बहुत सारे लोग बैठे हुए थे उन सब को विदा किया कि आप आज का सेशन हमारा यहाँ पे खत्म हो रहा है अब हम कल मिलेंगे और स्वामी जी जब अंदर गए वो तांतरिक उनके चरणों में गिर पड़ा क्योंकि तांतरिक के पास जो सिद्धी थी वो करनपिशाचिनी थी बेज तांतरिक क्या करता था करनपिशाचिनी उसे कान में आकर जो कोई भी चीजे बताती थी वो सामने वाले इंसान को वो चीज तो बताता ही था लेकिन साथ-साथ अपनी और से दस चीजे और एड़ कर देता था तो स्वामी जी ने जब इनका वारतलाप हो रहा था तब तांत स्वामी जी ने उतना ही कहा उनसे कि आप सत्य कह रहे हैं आपके मृत्यू बहुत ही मुरे तरीके से लिखी गई है तो तांतरिक ने गिलगिड़ा कर उनसे माफी मांगी क्षमा मांगी कि मुझे अपने कर्मों से चुटकारा चाहिए मुझे आप मुक्ति दिला दीजे और म शांथ मृत्यू होगी और उसी वक्त उन्होंने कहा कि अब आपको जो मा का वरदान प्राप्त है क्योंकि करना पिशाचनी मा का एक निमन स्वरूप है महाशक्ति का वो कोई डेविल एनर्जी नहीं है वो कोई वो कोई नेगेटिव एनर्जी नहीं है वो लोगों ने उसस उसे एक पोट्रे करके रखा हुआ है हाँ उसे सिद्ध किया कैसे जाता है उसके उपर बहुत चीज़े डिपैन करती है वामाचार से सिद्ध किया जाए वामाचार यानि पंच मकार के साथ मास, मच्षिय, मुद्रा, मैथुन, मदिरा या फिर उसे दक्षिनाचार पद्धती से साधना से सिद्ध किया जाए उसके उपर चीज़े डिपैन करती है कि आप उसे सात्विक तरीके से सिद्ध कर रहे है या फिर तामसिक तरीके से सिद्ध कर रहे है तो उस तांत्रिक को अपने कर्मों से मुक्ति मिल गई और फिर उम स्वामी ने जो उनके साथ जो आये थे एक बबलुकर के नाम था एक लड़के का नाम उनको कहा कि एक ट्रक आने वाला था बहुत बड़ा और इस इनसान का पूरा बॉड़ी उस ट्रक के सामने आ जाने वाला था और इतने टुकड़े होने वाले थे कि चाहे डॉक्टर्स कितना भी जूड़ने का प्रयात न करे नहीं जोड़ पाते इतनी ज्यादा खराब मृत्यू लिखी जा चुकी थी तो जब आप किसी खिलोने के बीचे भागते हो ना लोग करना पिशाज नहीं या फिर ऐसी कोई साधना क्यों सिद्ध करते हैं एक स्थान बना पाएं समाज में दूसरा लोगों को प्रभावित कर पाएं इंप्रेस कर पाएं लेकिन उससे क्या प्राप्त होगा पैसा धन धानिय समरिद्धी उसके अलाबा क्या कुछ नहीं तो ऐसी निम्नकोटी की साधना कभी भी आपको जीवन में आगे लेकर नहीं जा सकती and that is for sure उसे इस बात में कोई doubt नहीं है और इसी वज़े से निम्नकोटी की साधना जो है अगर आप अपने भोतिक आसपेक्ट को सुक समरुद्धी धन्धानिय और इश्वर्य पाना चाहते हैं उसके लिए आप एक हद तक उसे करे तो अभी भी ठीक है लेकिन उसी क उदेश्य बनाकर अगर आप चलेंगे तो आपके जीवन में आपको उन्नती आध्यात में को उन्नती कभी प्राप नहीं होगी उल्टा आप एक ऐसे विश्चक्र में फस्ते चले जाएंगे जहां से बाहर निकलने के लिए आपके पास कोई रास्ता नहीं होगा क्योंकि ऐ प्रग जी काफी हद तक कि वश्ची करन मारान के रिया इसमें बहुत अगर खुद करना चाहोगे तो बहुत टाइम लगेगा और कोई आप एक करवा रहा है इससे जादा तरन टाइम में एक वहम ही है और ऐसे करने वारे लोग अब जादा बचे नहीं है और बचे भी है त पता नहीं कहा है इमाल है वगेरा में हुँगे खेर चली एक मेरा प्रशनावर यहां से उठता है कि आपने देवी की बात बहुत करी जब तंत्र की बात आती तो काल बहरों क्यों जुड़े हुए हैं तंत्र से काल बहरों इसलिए जुड़े हुए क्योंकि क्षेत्रपाल ह जानी एक प्रकार के bodyguard, divine guard, जिसे आप कह सकते हैं, तो जैसे कि हम अगर श्रीविद्या की भी बात करें, श्रीयंत्र की भी बात करें, तो उसमें से एक जो द्वार हैं, ये कहा जाता है कि एक द्वार के रक्षक स्वेम बहरव हैं, तो जब आप भी बहरव की बात करते हैं, तब हमें ये नहीं बूलना चाहिए, बहुत लोग आकर ये कहते हैं कि हमें भी बहरव की उपास ना करनी हैं, भी बहरव बगवान की साधना करनी हैं, भी बहरव एक ऐसे स्वरूप हैं जो आपके अस्तित्व को हिला देंगे, जब आप भी बहरव की उपास ना करने जा रहे हैं तब आपका बेज, आपका आधार बहुत ही स्ट्रॉंग होना चाहिए, बहुत ही मस्बूत होना चाहिए, द्रिड होना चाहिए, जैसे कि एक कच्चा घर हो, जिसकी नीव सही से नहीं रखी गई, अगर कम तिवरता वाला भुकम भी आएगा ना, तो भी वो पूरा घर जो है वो डह जाएगा, त्वस्त हो जाएगा, वैसे ही काल भेरव हो, या फिर महाकाली हो, या फिर उग्रतारा हो, या फिर ऐसे स्वरूपों की साधना करने से पहले, आपको इनिश्यली, गनपती, गायतरी, गुरू, ये जो हमने तीन साधना की बात करी, उसके बाद आप अपने इश्ट का चैन करिए, लोग तुरंत ही कूद जाते हैं, कि मुझे बहरव की उपास ना करनी है, एक बार सम्शान में जा कर तो देखिए, आप जिस स्वरूप की बात कर रहे हो, वो स्वरूप जिस स्थान के साथ जुड़ा हुआ है, वहाँ पर जाके तो एक रात वहाँ पे दो घंटा पिता कर तो देखिए, अगर आप लोग पूछते हैं साधना कैसे करनी, दक्षणा मूर्ती, क्योंकि गंटा अमावस्या की रात को समशान में बिता कर देखिए, सारी चीज़े पता चल जाएगी, तो जब तक आपका बेज, आपका मूल, आपका आधार मसबूत नहीं है, द्रिड नहीं है, तब तक आपको ऐसे एक भी उगरत देवता या फिर देवी की उपासना नहीं करनी चाहिए, जो आपके पूर्ण अस्तित्व को हिला सकती है, मैं यहाँ पे कोई ऐसी चीज़ कहने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ कि आपके साथ कुछ बुरा होगा या फिर नेगेटिव होगा, लेकिन हमें ये बात याद रखनी बहुत जरूरी है कि जब भी आप एक न्यू इसक्रियेट नहीं हो जाता, तब तक आपको ऐसी एक भी उर्जा के साथ नहीं आदान प्रदान करना चाहिए, कुछ भी, तो वाकई में अगर आप अध्यात्मिक मार्ग पर आगे बढ़ना चाहते हैं, तो शास्त्र में ये रास्ता दिया ही गया है, रास्ते को एक मार्ग को फॉलो करिए, अनुसरन करिए, आपको अपने इस्ट और अपना जो रास्ता है, चाहे आप आगे जाकर अगर आपको काल भेरव की ही उपासना करनी है, तो वो रास्ता निकल ही आएगा, वो अपने हाप दिख जाएगा, इसके लिए ये आवश्रक नहीं है कि आप पहले से शुरू कर दो, पहले जो मार्ग आपको एक गाइड दिया गया है जो आपको एक प्रॉपर वे में गाइडन्स के तौर पर कुछ-कुछ चीज़े बताई गए है कि आपको पहले गनपदी साधना करनी है, फिर आपको गायतरी करनी है, फिर आपको गुरु साधना करनी है वो करके देखिए फिर अगर आपका मार्गो है तो आप चलिए परक जी ये सारी साथना है और ये जो रहश्म ही बाते हैं कई पुस्तकों में लिखी हुई मिलती है इंदर जाल एक बहुत प्रसिद है रावर सहींता है सो अब ये तो फिलिपकार अमेजॉन पर भी अवलेबल है मैंने भी इंदर जाल पढ़ने की कोशिश करी थी एक बार उसमें बड़ी बयानेक बयानेक चीज़े लिखी है करने के लिए बड़ी अजीब अजीब क्रियाएं बताते हैं करने के लिए सो इन पुस्तकों का रह से क्या है आपने कभी पढ़ी है वो पताईए और किनको नहीं पढ़नी चाहिए और क्या नहीं कंसेप्शन लेकि जाना चाहिए इदर माइंड में बच्पन में मैंने पढ़ी थी जब पापा यहाँ पे मैंने जब मैं बहुत छोटा था उस वक्ट पे मैंने जीद करी थी नो दस साल का था और अगर आपने देखा होगा असली प्राचीन महाइंद्रे जाल एक्दम बड़े अक्षरों में लिखा हुआ हुआ है लेकिन जब मैंने वो सारी चीज़े दिरे दिरे मैंने पढ़ना शुरू किया और संस्कृत मुझे आई बाद में आगे जाकर I think 13-14 साल का मैं रहा होगा उस वक्ट पे मैंने वो सारी चीज़े जो है वो पढ़ी और उसमें आकाश गमन से लेकर बहुत सारी सिद्धियों के बारे में बात करी गई है और यहाँ पे मुझे एक किस्सा याद आ रहा है जब ओम स्वामी बदरीनाथ में थे अपनी साधना के लिए उस वक्ट पे उनकी मुलाकात हुई थी बहरवी मा से तो बहरवी जो रहती है वो तंत्र साधिका रहती है उनको बहरवी नाम दिया जाता है तो बहरवी मा उनसे मिली और बहरवी मा ने उनसे कहा कि मैं आपको जो है आकाश गमन की सिद्धी करना पिशाचनी सिद्धी वगरा दे सकती हूँ और स्वामी जी ने उस वक्त पर उतना ही कहा था कि अगर मुझे आकाश गमन करना ही है तो मैं एक फ्लाइट की टिकेट लूँगा और फ्लाइट में जाओंगा मुझे क्यों आकाश गमन सिद्धी के लिए अपना टाइम देने की ज़रूरत है या फिर क्यों मुझे करना पिशाचनी के लिए कोई ऐसा टाइम देने की ज़रूरत है तो असली प्राचिन महाइंद्रे जाल में ऐसी बहुत सारी चीजे लिखी गई है जो एक यूमन माइंड के लिए लॉजिकल नहीं है रैशनल नहीं है लेकिन सारी चीजे गलत भी नहीं है और सारी चीजे सही भी नहीं है जो कोई भी साधना, जो कोई भी टोने टोटके वगेरा उसमें दिये गया है, ये नहीं कहूंगा कि वो सत्य है, वो आपको एक आपके जीवन को थोड़ा आगे ले जाने के लिए काम आ सकते हैं, लेकिन आपको कहीं पहुचाएंगे नहीं, वो किसी गंतवी अस्थान पर बढ़ाई करना शुरू करता है, उस वक्त पे उसके सामने बहुत सारे विकल्प रहते हैं, बाइलोजी फिल्ड रहता है, डॉक्टरी का एक शेत्र रहता है, इंजिनरिंग करना रहता है, या फिर आप अकाउंटन बन सकते हैं, ऐसे आपकी गोल निश्चित होते हैं, अग जो कोई भी सिद्धियों की बात लिखी गई है, कि आपको ये साधना करने से ये सिद्धि प्राप्त होगी, ये करने से आपको वो शक्ति प्राप्त होगी, वो सारी चीज़े बाइप्रोडक्ट हो जाएगी, वो सारी चीज़े आपकी साधना की यात्रा में अपने आप ज पहुचना है ये सारी सिद्धियों या फिर जो शक्तियों की बात करी गई है वहां तक पहुचने का मेरा कोई ध्याई मेरा कोई उदेशिया नहीं है वो अपने आप ही आ जाएगी आपने बड़ी खुबशूरत बात करी कि एम फॉरा हायर थिंग जैसे कि चांद का लक्ष ब होना ही पड़ेगा अगर आप लालच है मन में लालच क्या है अच्छी में बहुत अच्छी शादी हो जाए मैरिज हो जाए बहुत पैसा धना आ जाए मेरे पास या मैं बहुत प्रस्थित हो जाओं ये हमारा लालच है सो सबसे पहले हमें इसे तरप्त होना पड़ेगा और उसके बाद ही हम असली साधना कर पाएंगे छोटी छोटी चीजों पर कि ये सिध्धी मिल जाए वो सिध्धी मिल जाए इस पर हमें नहीं रहना चाहिए हमें स्री शाधना की तरफ आगे बढ़ना चाहिए और जो आपके इस्ट है उनसे भी मेरे कहाल से मुलाकात आपको इस साधना के बीच में ही हो जाएगी आपने बीच में श्री यंतर की बात करी थी हमने मंतरों को काफी डिसकस किया है यंतरों को लोग नहीं समझ पाते है उदर वाजे पर लगा देंगे वास्टो यंतर है या श्री यंत्र है, अपने दुकान में लटका दिया यंत्रों को, इस तरह से हम यंत्रों को यूज करने लग गए हैं, तो यंत्रों को या फिर खास तोर पर श्री यंत्र को, श्री यंत्र क्योंकि बड़ा पॉपलर है, लोग अपने मंदिरों में रखते हैं, घर में रखते कोई सही तरीका है और क्या हमें यंत्रों को सोच कर क्या हमें सोचना चाहिए कि यह क्या चीज है क्योंकि लोगों को पता भी एक डाइग्रम नहीं बस इतना पता है तो इस फिर थोड़ी रोश्णी डाली है यंत्र की बात करने से पहले जो आपने कहा कि लोग सिद्धिया प्राप्त करने के लिए जो है एक लालच में आ जाता है बहुत ये सुंदर एक मंत्र है श्री सुप्तम का थीसरा मंत्र अश्वपूर्वाम रथमध्याम हस्तिनाद प्रबोधिनिम श्रीयम देवी मुपहवये श्रीरमा देवी जुचताम यहाँ पे साधक की तीन प्रकार के मनोदशा का मरनन किया गया है अश्वपूर्वाम रथमध्याम और हस्तिनाद प्रबोधिनिम जब भी कोई साधक साधना की यातरा पर निकल पड़ता है उस वक्त पे शुरूवाती दौर में जैसे आपने कहा एक लालच होता है अश्वपूर्वाम पूर्वाम यानि पहले अश्वपूर्वाम की तरह पहले उसका मन जो है वो भागता रहता है धीरे धीरे समय के साथ उसके बरताओं में एक स्टेबिलिटी आती है स्थीरिता आती है, स्थित प्रक्यता आती है जो होती है रतमध्याम अगर आप रत में बैठे हुए हो आप एक ही गती के साथ चल रहे हो, चल रहे हो, चल रहे हो एक समय ऐसा आएगा अरुन जी जब आपको आप पूर हो जाओगे आप धीरे धीरे आपको कंटाला आने लगेगा कि मैं कब से अपनी यात्रा शुरू करके बैठा हूँ लेकिन कहीं पहुँची नहीं रहा हूँ मैं लेकिन अगर फिर भी सादक डटा रहा उस मार्क पर अपनी लालच को साइड में रखके अपनी माया जो थी जो सारे भोग एश्वरिय की रूप में जो माया उनके पास आई थी उनको बाजू पर रखकर अगर वो आगे बढ़ता रहा बढ़ता रहा एक द्रड संकल्प के साथ तो फिर जो गड़ी आती है उसे नाम दिया गया है हस्तिनादप्रबो धिनिम यानि कि एक हाथी की जो दहाड होती है वो एक क्षण में हो जाती है वो इतनी ज्यादा तिव्र होती है जैसे कुंडलेनी जब जागरित होती है कुल्यरिनी जागृत करने के लिए वो जो पूरा समय रहता है वो सालों का रहता है वर्षों तक तपस्या की होती है लेकिन उसकी जो जाग्रण की ख्षन होती है जागृत होने की वो जैसे एकी ख्षन में सहसरार तक पहुंच जाती है वैसे ही यानि कि हस्तिनाद प्रबोधिनिम उसी एक्षण की तरह एक साधक की जो उर्जा है उसे अपने इश्ट की प्राप्ति होती है तो हर एक साधक के जीवन में ये फेस तो आएगा ही आएगा कोई भी साधक जिन्होंने साधना वास्तों में शुरू की है गंभीरता के साथ, सिंस्यारिटी के साथ उनके जीवन में पहले उनका मन घोड़े की तरह ही भागेगा वो भोग एश्वर्य लालच के पीछे ही भागेंगे लेकिन अगर उन्होंने अपने मन को और यहीं पे गुरू का रोल आ जाता है यहीं पे एक गुरू जो है वो अपने शिश्य को कह सकते हैं कि बेटा अब आप जो है ना वो गलत दिशा में जा रहे हो अब आपको आपके सामने लालच रखती गई है महाशक्ती के द्वारा उस लालच को आपको ओवरकम करना है उससे बाहर आना है अगर आपके पास इस समय पे गुरू नहीं है तो आप अपने माया में ही फसकर रह जाएंगे आप कभी अपने जीवन में अपने इस्ट के प्राप्ती नहीं कर पाएंगे तो ये बात मुझे लालच के उपर से आद आए थी अब श्री अंत्र के उपर आते हैं श्री अंत्र जो है वो मा ललिता महात्रिपूर सुंदरी का एक 2D फॉर्म है उससे आप क्रिस्टल जो आता है उसमें भी आपको प्राप्त होता है और एक मेरू यानि कि जो 3D श्री अंत्र होता है वो भी आप मार्केट से आपको मिल सकता है unfortunately श्री अंत्र के बारे में हम आज इतना ही जानते है जो एक सामाजिक मैं परिप्रेक्षय से बात कर रहा हूँ कि लक्षमी जी की प्राप्ति के लिए श्री अंत्र का उपयोग जो है वो किया जाता है लेकिन ये पूर्ण सत्य नहीं है श्री अंत्र की साधना जो है वो श्री विद्या साधना में समाविष्ट है जब भी कोई साधक श्री विद्या साधना करने जा रहे हैं उनको श्री अंत्र, पंचदशी मंत्र और श्री ललिता सहस्ट नाम ये तीन अंगों को मिला कर श्री विद्या की साधना जो है वो करनी होती है और श्री अंत्र में अगर आपने देखा होगा नौ आवरण है, नाइन लियर्स आदे है सबसे पहला तेलोक्य मोहन चक्र और सबसे आखरी जो बिंदू है बीच में जहां पे मा निवास करती है, उसे नाम दिया गया है सर्वानंदमाई चक्र तो बीच में बहुत सारे चक्र आते हैं, सर्वाशा परिपूरत चक्र, सर्वरक्षाकर चक्र, बहुत अलग-अलग टकार के 9 चक्र वहाँ पे दिये गए है अगर आप देश के प्राइम मिनिस्टर तक पहुँचना चाहते हैं आपको एक के बाद एक लेयर्स क्रोस करके ही जाने पड़ेंगे आप तुरंत वहाँ तक नहीं पहुँच सकते अगर आप प्राइम मिनिस्टर को मिलना चाहते हैं सबसे पहले आपको एक मैसेज वहाँ तक पहुँचाना पड़ेगा कि मैं आ रहा हूँ मुझे आपसे प्रार्थना है कि मुझे आपसे मुलाकात करनी है तो ये जब आप universe में एक प्रार्थना release करते हैं कि मैं श्री विद्या साधना करना चाहता हूँ वहाँ से आपकी यात्रा शुरू होती है मांसे मिलने की यात्रा और धिरे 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 समय के साथ एक इंसान एक साधक जो है वो श्री अंत्र के माध्यम से उनकी साधना करने के बाद आगे पहुँच सकता है और श्री अंत्र में पंद्रा नित्याय होती है नित्याय याने संगिनी शक्ति सखी फ्रेंट्स बेसिकली मा की वो पंद्रा नित् जितने भी मंत्र है वो मंत्र के जितने अक्षर है उतने लाख अनुष्ठान करने जरूरी है जैसे कि श्री विद्या के मूल तीन मंत्र है एक त्रयक्षरी यानि कि त्री लेटर्ड मंत्र जो है मा बालत्री पुरसुंदरी का मंत्र तो त्रयक्षरी मंत्र एक होता है दूसरा है पंच दशी और तीसरा शोड़ोश आक्षरी त्रयक्षरी यानि त्रय अक्षरी जो तीन अक्षर का मंत्र है वो पंच दशी यानि पंच और दशी पांच और दस यानि कि पंदरा लेटर का पंदरा अक्षरों का जो मंत्र है वो और शोड़ो शाक्षरी यानि की 16 अक्षरों का जमंत्र है वो तो एक गुरू अपने शिश्य को उसकी काबिलियत के हिसाब से उसकी साधना की यात्रा जैसे से आगे बढ़ती जाती है वैसे उसे सबसे पहले त्रेक्षरी मंत्र देता है फिर उसे पंचदशी देता है और फिर शोड़शाक्षरी जो मासवयम है तो जो पंचदशी मंत्र है हमारा उसका मूल अनुष्ठान जो रहता है वो 15 लाक जब उसके रहते है उसके पहले मा की जो 15 नित्याओं के बारे में हमने बात की उनको जागरित करना पड़ता है और बाद में अलग-अलग जो उनकी अलग-अलग संगिनी शक्तियां है चक्रेश्वरी देवियां जो है उनको जागरित किया जाता है तो बहुत ही ज्यादा विस्तृत अनुष्ठान है और उमस्वामी जी ने एक बार कहा था कि अगर आप अपने जीवन में डेली पाँच गंटे या छे गंटे दे सकते हैं श्री विध्या साधना के लिए तो आपको मा की प्राप्ति जो है वो हो सकती है क्योंकि ओम स्वामीगी जी की जो तपस्या थी उनकी जो साधना थी हिमालई में वो श्री विद्या साधना ही उन्होंने की थी तो इस माध्यम से हम श्री अंतर को जो है उसकी पूझा कर सकते हैं श्री अंतर कर आप ने घर में बसा कर रखा हुआ है आप श्री अंत्र का पूजन उसका जागरन जो है श्री ललिता सहस्ट नाम से भी कर सकते हैं ललिता सहस्ट नाम के अलावा श्री सुक्तम से भी आप उसका पूजन कर सकते हैं मैं आपसे पूछने वाला था कि आपने तो का 15 लाग तो आधी जंतर डर गई यहां पे 15 लाग मंत्र है जो नॉर्मल लोग है जो कॉमन लोग है वो अपने घर में श्रीयंतर रखें अपने मंदिर में रख सकते हैं बिल्कुल मंदिर में रखें और श्री शुक्तम का पार्ट करें डेली बेसिस पे तो वो भी इनफ है उनके लिए श्रीयंतर का पूरा लाव उनको प्राप्त है जो श्री सुक्तम के मूल सोला मंत्र है जिसकी शुरुवात यह जो कुल सोला मंत्रों का वहाँ पर प्रयोग दिया गए आज की तारिक में श्री सुक्तम कालांतर में भाकी के मंत्र भी एड हुए लेकिन जो पहले 16 मंत्र है वो मूल मंत्र है तो अगर आपने घर में श्री अंत्र रखा हुआ है तो श्री सुक्तम के माध्यम से उनकी पूझा की जा सकती है आप एक-एक मंत्र को उसका उच्चारण करिए और भगवान को श्री अंत्र के उबर पुश्प चड़ाईए इससे श्री अंत्र की पूझा हो सकती है इसके अलावा आप मानिजे नवरात्री चल रही है अगर आप कोई अनुष्ठान करना है तो श्री ललिता सहस्र नाम के टोटल 181 यानि की 181 श्लोका जो है वहाँ पे दिये गए है उसका उच्चारण करके भी आप श्री अंत्र का पूझान जो है वो कर सकते है और ललिता सहस्र नाम तो बहुत ही जादा शक्तिशाली एक स्तोत्र है तो अगर आप अपने रेगुलर लाइफ में उसके लिए एक ब्रह्मना है कि आपको दिक्षा चाहिए आप दिक्षा के बिना नहीं कर सकते ललिता सहस्र नाम का उच्चारण ये सारी ब्रह्मना है आप अगर अपने जीवन में कुछ नहीं कर सकते सिर्फ एक ललिता सहस्र नाम अगर आप फकल लेते हैं उसको उसका दिहन करें, उसका उचारन करें, उसका प्रयोक करें दिन में सिर्फ ये एक चीज एक बार करने से भी आपको मा की कृपा, मा की आशिरवाद अवश्य प्राप्त होंगे और बहुती सुंदर फूरा ये जो स्तोत्र है हमारा जिसकी शुरुवाद ही ओम श्री माता, श्री महारागनी, श्री मत सिंहा, सनेश्वरी, चिदगनी, कुंड, संभूता, देव कार्य, समुद्यता देवों के कार्य को संपन्य करने के लिए चित्तरूपी अगनी से जिनका प्रागट्य हुआ, वो है श्री माता जो सर्वोच राज राजेश्वरी ब्रहान ने सामरागनी, मा महात्रिपुरसुंद्री, जो है उनका ललिता सवस्ट नाम, यानि की मा के हजार नाम वहाँ पे दिये गए हैं और ये हजार नाम आपके लिए एक-एक मंत्र की भाती काम करेंगे तो अगर आप अपने जीवन में एक माला भी नहीं कर पा रहे हैं, कोई बात नहीं अगर आप सिर्फ ललिता सवस्ट नाम का जाप कर रहे हैं, दिन में एक बार जो आपके लिए हाडली 40 मिनिट का टाइम आपका लेगा, 30 मिनिट से लेकर 40 मिनिट में आप ललिता सवस्ट नाम का पूर्ण उच्चारन कर पाएंगे उसमें आप मा के 1000 नाम का उच्चारन कर रहे हैं तो इसी वज़े से इसकी महत्ता बहुत ज्यादा है अब आपने जैसे मंत्रों की बात बहुत करीब रग जी दो तरह की मन में बाते आती हैं कि एक तो मंत्र ऐसे बोल बोल के करना कुछ मंत्र बोले नहीं जाते हैं मन में पढ़े जाते हैं या फिर पहले शुरुवात में आपको बोलना ही पढ़ता है और बाद में आप उसे मन में पढ़ सकते हो इसमें कैसे करना चाहिए, मैं मंत्र चारण कैसे करने चाहिए शास्त्रों में चार प्रकार के मंत्र जाप दिये गए है वाचिक, उपान्शू, मानसिक और अजब मैं चारों का थोड़ा थोड़ा ब्रीफ में आपको बताऊंगा वाचिक मंत्र जब क्या होता है जब कोई भी मंत्र आप लाउड ली यानि की बोल बोल के करते हो वो है वाचिक मंत्र जब दूसरा है उपान्शू, उपान्शू यानि सिर्फ होट हिलाना आवाज सिर्फ आपको ही सुनाई दे रही है आपके बाजू में भी जो कोई बैठा है उनको भी एक आवाज नहीं सुनाई देगी For example, अगर मैं एक उच्चारन कर रहा हूँ जैसे की देवी के कोई मंत्र का ओम श्री मात्रे नमहा ये वाचिक जब, ठीक है ओम श्री मात्रे नमहा ये उपान्शू और मानसिक जब क्या होता है मानसिक जब यानि आप अपने मन में जो मंत्र है उसके एक एक लेटर को विजुलाइस कर रहा है मानसिक जब यानि ये नहीं कि मन में उच्चारन करना लोग ज्यादा तर गल्ती यहाँ पे कर देते हैं मानसिक जब की जब बात आती है कि आपको मन में उच्चारण करना है उस वक्त पे आपको मंत्र को विजुलाइस करना है उसका उच्चारण नहीं करना मन में ओम, श्री, मात्रे, नमहा ये जो सारे letters हैं इस मंत्र के अगर आपने वो अपने मन में विजुलाइस किये है विजुलाइस मतलब ये लिखते हुए आए है बिल्कुल करेक्ट हाँ करेक्ट तो वो होगा आपका मानसिक जब और जो चौथा प्रकार है वो है अजब अजब यानि आपको मंत्र का उच्चारण करना नहीं पड़ता मंत्र अपने आप उच्चारित होते रहते हैं आप स्वयम मंत्र मही बन जाते हैं मंत्र के साथ एक रूप हो जाते हैं एक एक आकार हो जाते हैं जुड़ जाते हैं basically तो बहुती सुंदर एक कथा है हमारे यहाँ पर जो मैंने पड़ी थी ancient science of mantra के अंदर और वहाँ पर लिखा हुआ है कि इस concept को अगर आप बहुती layman language में समझना चाहते हैं तो क्या है एक गुरु जा रहे थे नदी किनारे गंगा नदी के गिनारे वे टहल रहे थे अपने शिशों के साथ और उन्होंने देखा कि एक कपल था पती और पत्नी जो एक दूसरे के साथ जगड रहे थे बहुती पड़ी आवाज में loudly चीख रहे चिल्दा रहे थे और reason यह था कि जो पत्नी थी उन्होंने अपने गले में एक gold necklace पहिना हुआ था सोने की chain थी जब वो नहाने के लिए गई गंगा नदी में उस वक्त पे वो chain कहीं गुम हो गई और पती हो गया था गुस्से क्रोधित हो गया था वो कि आप इतनी ज़्यादा लापरवा कैसे हो सकती है और इसी बात पर जगड़ा हो रहा था और गुरू ने जो वहाँ पे टहल रहे थे उन्होंने अपने शिश्यों को पूछा की मुझे एक प्रश्न का उत्तर दो ये पती पतनी एक दूसरे के इतने ज़्यादा पास खड़े है लेकिन फिर भी इतनी बड़ी आवाज में क्यों जगड़ रहे है ऐसा तो है नहीं कि इनको एक दूसरे की आवाज सुनाई नहीं दे रही आवाज तो ठीक से सुनाई दे रही है फिर भी इतनी बड़ी आवाज में जगड़ने का क्या आर्थ, क्या ताक परिये शिश्यों के पास उत्तर नहीं था तब जाकर गुरू ने कहा कि जब आपके रिदई, आपके हाट एक दूसरे से दूर हो जाते हैं और ये कब दूर होते हैं, जब आप क्रोध करते हैं जब आप क्रोध करते हैं, उस वक्त पे आप के रिदई के बीच का जो फासला रहता है, जो अंतर रहता है वो बहुत बढ़ जाता है और उस अंतर को कम करने के लिए एक human tendency होती है कि वो चीखते हैं, चिलाते हैं यही बात लागू होती है मंतर शास्त्र के लिए जब आपने देवता के उपासना शुरू की है साधना शुरू की है, मंतर जब शुरू किया है उस वक्त पे आप loudly बोल बोल के करते हैं मंतर जब, क्योंकि आपने ना तो अपने देवता के कृपा का अनुभो किया है अशिरवात का अनुभो किया है ना तो आपने उनकी उपस्थिदी का अनुभो किया है जैसे जैसे आप अपनी यात्रा में आगे बढ़ते जाते हैं वैसे वैसे आप अंतर मुखी हो जाते हैं और यहाँ पी मुझे फिर से एक बार अलिता सौस्ट नाम का एक श्लोग याद आ रहा है अंतर मुख समाराध्या बहीर मुख सुदूरलभा जिसकार्थ है कि जितना आप अंतर मुखी होकर उपासना करेंगे उतना आप जियादा आपकी साधना जो है वो फलिभूत होंगी अब एक इंसान जो लाउड यानि की वाचिक जब कर रहा है बोल-बोल कर कर रहा है उच्चारण एक समय ऐसा आएगा जब उसकी जो लाउडनेस है उसकी जो बोलने की तिवरता है उसका वोईस वो कम हो जाएगा क्योंकि देवता को प्रसन करने के लिए फिर उसे ये पता लग चुका होगा कि आप मुझे इतने बड़े आवाज में मंत्र जब करने की आवशक्ता नहीं है उसके बाद एक समय ऐसा आएगा जब वो अपने मन में ही मंत्र को विजुलाइस करके वो जब जो है वो अपना कर पाएगा और बहुत वर्षों के बाद एक समय ऐसा आएगा जहाँ पे साधक स्वयम मंत्र बन जाएगा और यहां पर मुझे रिशी विश्वामित्र और रिशी वशिष्ट की कता याद आ रही है रिशी वशिष्ट के वहाँ पर राजा कौशिक जो थे वो आये अपनी सेना के साथ वो कोई युद्ध लड़के आये थे और उन्होंने रिशी जो वशिष्ट जी थे उनसे बिंति की कि मेरी सेना को वो बूखी है उन्हें आप खाना खिलाइए बोजन दीजिये और रिशी वशिष्ट के आश्रम में कोई सुविधा नहीं थी इतना ज्यादा खान पान कुछ नहीं था फिर भी उनकी पूरी सेना को भर पेट बोजन खिलाया गया और ये देखक राजा कौशिक बड़े ही ज्यादा आश्रम में हो गया कि ये कैसे हो पाया एक सामान्य रिशी जिनके पास ना तो संपत्ती है ना तो धन धानिय है ये इतनी बड़ी सेना को भोजन कैसे करा पाए तब जाकर रिशी वशिष्ट से पूछा गया कि आपने ये जो भोजन पाया इसके पीछे का तात पर ये क्या था कि कैसे हो पाया संभव कैसे हुआ ये मुझे कारण जानना है दिशी वशिष्ट ने कहा कि मेरे आश्रम में एक गाई है जो आप उससे जो मांगेंगे वो गाई आपको दे देंगी तो राजा ने कहा कि ऐसी गाई ऐसी गौमा था तो राज महल में शोभा देती है एक छोटी सी कुटीर में नहीं और उन्होंने कहा कि आप हमें प्रेम से अपनी गाई दे दीजिए वरना मुझे युद्ध करना पड़ेगा आपसे तो रिशी वशिष्ट ने कहा कि आप जो करना चाहे वो कर लीजिए मैं गाई तो नहीं गई थी और रिशी जो थे वशिष्ट उन्होंने युद्ध किया राजा कौशिक के साथ लेकिन वो युद्ध हार गए क्योंकि रिशी वशिष्ट के पास इतनी सारी महामिद्या थी इतनी सारी सिद्धिया थी वे स्वयम इतने ग्यानी थे प्रकर साधक थे तो उनके सामन राजा कौशिक की उनका कुछ चला नहीं और राजा कौशिक मन में चले गए युद्धारने के बाद कि अब मैं रिशिवचिस्ट को दिखा कर रहूंगा कि मैं क्या हूँ उन्होंने महादेव की उपासना की उनकी साधना की महादेव से अस्त्रा और शस्त्रा के वर्दान प्राप्त करके वे फिर से हुमला करने के लिए आश्रम पे गए और इस बार भी हार गए अब तो राजा कौशिक को समझ में आ गया कि भही ये कोई सामानिय सादक नहीं हो सकते कुछ तो है इनके पास जिसकी वजह से स्वयम महादेव का वर्दान भी विफल हो गया और उस वक्त पर रिची वशिष्ट से ये पूछा गया कि कारण क्या है रिशी वशिष्ट ने कहा कि आप मंत्र की उर्जा लेकर आए मेरे पास महादेव के मंत्र की उर्जा अस्त्र और शस्त्र की उर्जा लेकर आए लेकिन मैं स्वयम मंत्र बन चुका हूँ और तब जाकर राजा कौशिक को ये समझ में आया कि घटना क्या थी और फिर वेवन में गए उन्होंने बहुत ही कड़ी उपासना की, साधना की और तब जाकर उन्हें प्राप्त हुआ गायत्री मंत्र और फिर वेवने रिशे विश्वामित्र इसलिए रिशे विश्वामित्र जो है राजा कौशिक थे जो पहले क्षत्रियत है यहाँ पर एक बात ये भी सीखने को मिलती है कि जो हम आज की तारिक में वर्णा की बात करता है अगर वर्णा आप चाहे क्षत्रिया में जनम लिया हो चाहे आपने शुद्र के तौर पर जनम लिया हो कोई भी हो जनम से मर्नत है नहीं होता आपके कर्म से होता है एक क्षत्रिय राजा जो अपनी साधना के माध्यम से भगवान को सिद्ध कर पाए उन्हें हम रिशी विश्वा मित्र को हम ब्रह्मरिशी की उपमा देते हैं संग्या देते हैं वो एक स्वयम रिशी है तो ये बात सीखने लायक है कि अगर आपका जनम चाहे कोई भी गोत्र में कोई भी कुल में हुआ हो लेकिन अगर आप की प्रवृत्ती जो है वो ब्राहमनों की तरह है तो आप ब्राहमनी कहे जाएंगे चाहे आप कोई भी जनम में कोई भी गोत्र में कोई भी कुल में आप क्यों ना जनमे हो तो जो यहाँ पे बात हुई कि मैं मंत्र बन चुका हूँ यही बात अजब जो चान्टिंग रहती है और एक साधक को सबसे पहले ये तीन प्रकार की साधना में से, अवस्था में से मंत्रजब की उसके उचारण में से गुजरना होता है, वाचिक, उपान्शु और मानसिक, यहाँ पे ये सवाल भी आएगा कि अगर हम साधना कर रहे है तो हमें कौन सा उचारण करना चाहिए, ह इसे एक स्थान पर स्थीर करने के लिए आपको उसे लाउट चांडिंग यानि की वाचिक जब करना पड़ेगा, फिर आपको यह लग रहा है कि ओके नाव आइम स्टेबल, मेरा कॉंसेंट्रेशन जो है वो ठीक हो चुका है, फिर आप उपान्शु जब पर आईए, पर आप एकदम धीमी आवाज में मंतर का जब करें, उचारन करें, और फिर आपको जब यह लग रहा है कि हाँ मैं अब और ज़्यादा स्थीर हो चुका हूँ, मेरी एकागरता जो है वो और ज़्यादा बढ़ चुकी है, उसके बाद आपको दो माला मानसिक जब करना चाह यह तीनो टाइब के जब आप बारी-बारी से कर सकते हैं, यह बहुत बड़ी ब्रह्मणा है कि मंतर का जब बोल-बोल के नहीं करना चाहिए, लेकिन अगर आप शास्त्रे पढ़ेंगे, वहाँ पे यह साफ-साफ लिखा गया है कि यह पहले तीनो प्रकार के जब जब जो ह रहा हो तो वो डेली फॉलो कर सके उसे, बिल्कुल, देखिए प्रतियक इनसान को, प्रतियक मनुष्य को अपने जीवन में जो खास करके सनातन, धर्म, कानुसरन कर रहा है, उसे नित्य पूझा को महत्व देना ही चाहिए, नित्य पूझा यानि आप अपने जीवन में सु को आपको जब टाइम मिले, सुबह इसलिए करा जाता है क्योंकि सुबह आपकी दिन की शुरुआत होती है, और अगर आप अपने दिन की शुरुआत ही एक पूझा कर्म के साथ कर रहे हैं, तो आपका पूरा जो दिन है, वो बहुत अच्छा जाता है फिर, क्योंकि मंत्रो में सक्षम होता है, तो इसी हितु के साथ आप सुबह नहा कर अपने पूझा स्थान पर बैठिए, चाहे आप पंदरा मिनिट के लिए बैठे, दस मिनिट के लिए बैठे, बीस मिनिट के लिए बैठे, लेकिन एक अपना एक मंत्र जो है वो आप धारन कर लेजिए, for example, उनके ना मंत्र का जाप करिये, श्री गनेशाही नमहा, अगर आपको महादेवी के मंत्र का कोई जाप करना है, तो श्री दुर्गा सब्तशती जो है, जो महादुर्गा के 700 शलोकों का एक गरंथ है, उसमें बहुत ही सुन्दर मंत्र, जो बार-बार आता है, वो है ओम, नम चंडिका है, और ये मंत्र का जाप, अगर आप देवी के प्रति जाधा आपको आस्था है, रुची है, श्रद्धा है, अगर आप उन्हें पूजना चाहते हैं, उनकी साधना आगे जाकर करना चाहते हैं, तो यहां से शुरुवात करें, अगर महादेव के प्रति आपको ज़्यादा लगाव है, तो महादेव का जो पंचाक्षर मंत्र है, शिव पंचाक्षर मंत्र, ओम नमस्षिवाई, यानि की फाइल एड़ पंत्र, तो ओम नमस्षिवाई से भी आप जो है अपने दिन की शुरुवात कर सकते हैं, और कैसे करना है, पुझा घर में बैठ कर, च आसन के उपर बैठ कर, उन्हें ये मेक्शोर करना है कि रुदराक्ष की माला, क्योंकि गनपती के मंत्र जो है, रुदराक्ष की माला के उपर जपा जा सकता है उसे, महादेवी और महादेव दोने के मंत्रों को रुदराक्ष की माला पर उनका जाप हो सकता है, और अगर आ आपको तुल्सिकी माला उसका आप व्योग कर सकते हैं तो महदेव के मंतर के लिए ओमनमस शिवाय ये चार मंत्रों में से कोई भी मंतर आप अपने घर पे कोई भी दिक्षा किया वशकता नहीं है किसी प्रकार के विदिविधान किया वशकता नहीं है सिर्फ इतना प्रयास करिए कि एट लीस्ट तीन माला सुबह कर पाएं और इन सारे मंत्रों की तीन माला करने के लिए आपको पंद्रा से लेकर बीस मिनिट से ज्यादा समय नहीं लगेगा लेकिन जब भी आप ये मंत्र का उचारण करें तब मन में और कोई चीजे नहीं चलनी चाहिए कि मुझे वो काम करना है मुझे वहाँ पे पहुँचना है अरे मुझे शाम को ये चीज लानी है मुझे घर पे ये लेकर आना है घर वालों को यहाँ पे लेकर जाना है ऐसी कोई चीज दिमाग में नहीं चलनी चाहिए क्योंकि जब आपके मंत्र उचारण के साथ आस्था, भक्ति और समरपण ये तीन भाव जुड़ेंगे तब आपके जो देवता हैं या फिर देवी जो हैं वो जागरित होंगे मंत्र के और हमारे लिए उद्देश यही होना चाहिए कि भले ही आप एक माला करें लेकिन एक माला भी इतनी ज्यादा शुद्धिता के साथ उद्देश्यकी शुद्धिता के साथ करें कि उसमें आपका भाव जलक रहा हो तो पोपट की तरह चांटिंग नहीं करना है रट्टा नहीं मारना है और बहुते सुंदर बात जो है दुर्गा सब्तशती में कही गई है, जब देवी मा का प्रागट्य हुआ, उस समय पर देवताओं को ये पता नहीं था, कि मा का स्वरूप कौन सा है, तो देवताओं ने उनसे पूछा, ओम सर्वेवे देवा देवी मुपतस्तु हू देवी ने कहा, मैं ही विज्ञान हूँ, मैं भी अविज्ञान भी हूँ, मैं पंच महाभूत भी हूँ, मैं अपंच महाभूत भी हूँ, और यहाँ पे श्री ललिता सहस्त नाम में देवी का एक नाम है, सव्याप सव्यमार्गस था, यानि कि जो पवित्र और अपवित्र चीज है, वो भ काफी बार जो हमारे विकार हैं, हमारे वृत्तियां हैं हमारे मन में, हमारे चित्त में, वो वृत्तियां, वो विकार हमारे जाप के दौरान बीच में आते रहते हैं, लेकिन उस वक्त पे आपको एक बात हमेशा याद रखनी हैं, कि जो कमल है, लोटस, वो सिर्फ और सिर्फ मन में नित्य पूजा के दौरान कोई भी ऐसे भाव आ रहे है आपको बिलकुल विचलित नहीं होना है क्योंकि उसी भाव से आगे बढ़ने के बाद आप जो है मंत्र की सिद्धी की और आगे बढ़ पाएंगे मंत्र को जागृत कर पाएंगे तो ये एक बात है क्योंकि मा ने कहा वेदोहम वेदोहम यानि कि वेद भी मैं हूँ अवेद भी मैं हूँ मैं ही ब्रह्म स्वरूपिनी हूँ अगर ये समस्त संसार ये हमारे विकार भी मा के ही दिये हुए है तो क्या मा नहीं है इसमें सब कुछ मा है तो एक भी चीज से एक भी विचार से विचलित होए बिना हमें सिर्फ और सिर्फ हमारी नित्य पूजा के उपर फोकस करना है क्योंकि तभी देवता जो है वो आगे जाकर बहुत सुंदर बात कहते है वहाँ पे ते देवा अबुरुवन यानि कि देवताओं ने कहा यानि कि जो स्वयम प्रकृती स्वरूपा है उस महादेवी को मैं बार-बार सततम नमह सतत मैं नमन करता हूँ जब आप एक गती के साथ, एक डिसिप्लिन के साथ, एक डेडिकेशन के साथ आगे बढ़ते रहेंगे न तभी आपको देवता की प्राप्ती जो है, वो संभव हो सकेगी, तो एक स्केडिल आपको फिक्स करना है सुबह 10 मिनिट का, 15 मिनिट का, जो भी आप फिक्स कर पाएं, वो करें जो चार मंत्र हमने अभी पता है, उन चार मंत्रों में से जो भी आपको अच्छे लग रहे हैं, मालीज अगर आपको कृष्ण का कोई मंत्र जाप करना है तो आपके पास ओम क्लिम कृष्णा आया, गोविंदा आया, गोपी जनवल्लभाय नमहा, ये मंत्र है अगर आपको राम के मंत्र का कोई जाप करना है, तो राम, रामा ये नमहा ये मंत्र आपके पास है तो जो भी देवता के मंत्र आपको अच्छे लग रहे हैं या फिर आपको कोई भी देवता की उपासना करनी है Simple, आप शास्त्र उठाईए, उसमें से उनके गायतरी मंत्र भी आपको प्राप्त होंगे, क्योंकि 28 प्रकार के गायतरी मंत्र है. जो हमने शुरुवात में गायतरी मंत्र की बात करी, वो सवितुर गायतरी मंत्र था. और एक्जाम्पल ओम तत्पुरुशाय विद्महे महादेवा यदीमही तन्नो रुद्र प्रचोदयाद ये रुद्र गायतरी मंत्र है और ऐसे ही अलगलग बहुत सारे देवताओं के गायतरी मंत्र हमें प्राप्थ होते हैं जिसे कि दुर्गा सब्तशति में एक गायतरी मंत्रा में प्राप्त होता है, जो देवी अथरवर शिष्ञम से प्राप्त होता है, ओम महालक्ष्मियेंच विद्महे, सर्वा शक्तियेंच धीमही, तन्नो देवी प्रचोदयात। तो जुभी देवता की उपासना आपको करनी है, जिनके प्रती आपको बहुत ही ज़्यादा प्रेम है, उनके गायतरी मंत्र को उठा लीजिए, या फिर उनके कोई भी नाम मंत्र को उठा लीजिए, और उस मंत्र का जाप आपको at least 120 दिन तक लगातार करना है, फिर आपको ब स्टेप आप उपर चड़ते जाएए, तो शुरुवात आपको नित्य पूझा से करनी है, जहाँ पे आपको एक डिसिप्लीन बनानी होगी, एक अनुशाशन के साथ, शिस्त के साथ आगे बढ़ना पड़ेगा, कि मैं डेली इतना जब जो है वो करूँगा, तीन माला, पा फिर जो है हमारे पगवान महादेव के एक अजार नाम का एक स्तोत्र है, फिर शिव पंचाक्षर स्तोत्र, ये सारी अलग-अलग चीजों का आप प्रयोग जो है वो कर सकते हैं अपने नित्य पूझा में, लेकिन पंदरा मिनिट का स्केडियूल बनाना बहुत आवश्यक ह बहुत डिटेल में आपनें बताया परक जी, तंत्र की इतनी सारी बाते करी, कोई ऐसा इतिहास में कोई बहुत बड़ा तंत्रिक रहा हो जो तंत्र साथनास जिसने बहुत गजब की की हो बहुत रहे हैं क्योंकि अभिनव गुपता से लेकर जो रिसेंट सारे लोग थे, जो महान उपासक थे, महान साधक थे नवनात के अगर हम बात करें, अमद सेंद्रनात, गोरकनात जी और ये सारे नवनात लेकिन अगर पौरानिक काल में अगर आप मुझसे पूछे तो उच्चकोटी के साधक, मुझे जो याद आ रहे हैं, जो असुर्भी से, जो असुर्भी थे साथ में, वो है रावन क्योंकि रावन ने जोतिश शास्त्र से लेकर बहुत चीजों के अंदर उनका ध्येन था, उन्होंने इतनी सारी विद्याय अर्जित की थी, तंत्रसाधनाई की थी, और जोतिश शास्त्र इसलिए मैं यहाँ पर याद कर रहा हूं, क्योंकि हाली में मैंने आपका एक जनम होने वाला था, मेगिनाद का जनम होने वाला था, उस वक्त पे उन्होंने नौ ग्रहों को आदेश दिया था, कि आपको एक सुरेक दिशा में वो आना है, और यह सुनिश्चित करना है कि मेरा पुत्र जो है वो अमर हो जाए, लेकिन भगवान शनी ने उनकी बात, उन पुमान जी लंका आये और फिर उनको मुक्त कराया तो according to me रावन वस वन अफ ते मोस्ट powerful and great उपासक जिन्होंने तंत्र साधना भी इतने की जिनकी लाल किताब से लेकर आज जो भी हम चीजे पढ़ रहे हैं रावन सही था वो महादेव के प्रकर उपासक थे शिवतांडव स्टोत्र के रचाहिता थे इतना सुंदर इतना प्रभावशाली असरकारक इन होने स्टोत्र दिया उनकी वो कब्र का क्या है एक कथा आप सुना रहे थे मुझे off camera कथा ये प्राप्त होती है जब वन आई वस ट्राविलिंग टू शिलंका आज से दो साल पहले तब मेरी एक सिरीज है महासुर सिरीज जो एक novel है पाँच पार्ट में उसके दूसरे पार्ट के लिए आई वस तूइंग फिल्ड रिसर्च तो मैं शिलंका गया था बगवान राम ने जहां जहां पे प्रवास किया था वो सारे स्थल का अभ्यास करना उसके साथ साथ रावन के साथ जुड़े हुए स्थलों का भी अभ्यास करना तो वन आई वेंट दर उस वक्त पे मुझे एक बहुत ही वकाउनारी चीज मालूम हुई एक अकिकत ये कहा जाता है शिलंका में कि जब रावन का देहांत हुआ उस वक्त पे भगवान राम ने विभीशन का राज़ा विशेक कर दिया और राज़ा विशेक के कारण विभीशन इतने ज्यादा अपने काम में व्यस्त हो गए है राज़े को संभालना था प्रजा जो थी वो स्तब्द थी कि हमारा राज़ा नया है पुरा प्रजा का संचालन करना था और उस वक्त पे भगवान ने अपने सेवकों को आदेश दिया ये रावन का अगनी संसकार आप करके आओ तो उनके सेवकों ने रावन का जो देश था उसे अपने साथ वे ले गए अब वो जो सेवक थे सारे उसमें से कई सेवक ऐसे थे जो रावन के प्रतिवफादार थे अब वे नहीं चाहते थे कि रावन का जो देह है उसका अंतिम संस्कार किया जाए उन्होंने क्या किया एक गुफा में ले जाकर रावन के देह को वहाँ पे सुरक्षित कर दिया और ये कहा जाता है कि देहत्य गुरु शुकराचारिया से लेकर बहुत सारे उस समय के तृता युक के जो रिशिमुनी थे उन्होंने ये प्रैत्न किया कि रावन को पुनर जीवित किया जाए अब देहत्य गुरु शुकराचारिया यहाँ पे इसलिए तस्वीर में आते है क्योंकि मृत्य संजीवनी महाविद्या का वर्णर उनके पास समय प्राप्त होता है मृत्य संजीवनी महाविद्या एक ऐसी महाविद्या थी जिसके माध्यम से जिसके प्रयोग से दैत्य गुरु शुक्राचारिया कोई भी दैत्य को किसी भी असुर को पुनर जीवित कर सकते थे तो उस वक्त पे प्रयत्नों तो बहुत सारे हुए कि रावन को पुनर जीवित किया जाए लेकिन कुछ ना कुछ कारणों की वज़े से वो संभव हो नहीं पाया और उस वक्त पे एक सुझाव दिया गया कलियूग में जब रिशी मारकंडे आएंगे वे ये रावन को जीवित कर पाने के लिए हो सकता है कि रावन जीवित हो पाए उसका एक कारण ये था कि रिशी मारकंडे जो थे उनकी उम्र 16 साल तक की ही थी और जब यमराज उनको लेने के लिए आये वे शिवलिंग के साथ लिपट कर बैट गये थे और उन्होंने महादेव की कड़ी साधना की थी महादेव प्रसन्न हुए यमराज उनको लेकर जाने ही वाले थे कि तुरंट महादेव ने उनको रोग दिया और रिशी मारकंडे को दिया गया महामृत्यून जै मंत्र और महामृत्यूंजे मंत्र में ये कहा जाता है कि वो क्षमता है कि कोई भी इंसान अमरत्व को प्राप्त कर सकता है हाला कि उसके शास्त्र के परस्पेक्टिव कुछ अलग है लेकिन जो प्रचलित मान्यता है हमारे यहाँ पे कर महामरुतियों जय मंत्र को आप जागरित कर रहे हैं पूर्ण अदया तो अमरत्व की प्राप्ति संभव है लेकिन यहाँ पर आत्मा के अमरत्व की बात हो रही है देह की नहीं तो कोई अगर यह सोचेगा कि मैं इसे जागरित करके 2000-5000 साल तक जीवी तरह पाऊंगा ऐसा कुछ नहीं है तो रिशी मारकंडे के पास महामरुतियों जय मंत्र था और इस बात इस हकीकत की जो जहनकारी थी वो देट्य गुरु के पास थी इसी वज़े से उन्होंने कहा कि कल्यूग तक इससे आप संभाल कर रखिए क्योंकि शक्तियां अपनी चरम सीमा पर होगी उस समय पर आप रावन को पुनर जीवित कर पाएंगे ऐसा देट्य गुरु शुकराचारे ने कहा आज की तारिख में श्रीलंका में एक रावन गुफा नामक स्थान है जहां पे रावन का अथारा फूट का ताबूत जो है वो रखा जो मेरे सामने आया था जहां पर इस बात की पुष्टी करी गई है तो कहा जाता है उस ताबूत के बारे में कि जो अठरा फूट का ताबूत है वहां पर रावन का जो ममी है रावन का जो दे है उसे सुरक्षित संभाल के रखा गया है और शायद आप कह सकते हैं कि वही हम पहला ममी था, क्योंकि एजिप्त के बारे में तो हमने बहुत सुना है कि बहुत सारे ममी लेकिन त्रेता युग में हमारे यहाँ पे भी एक ममी बनाया गया था, जो रावन का ममी था, और आज भी यह इंतिजार हो रहा है कि रावन पुनर जीवित हो और उनका अधिपत्य पुनह स्थापित हो तो वो जो अठारा फुट का ताबूत है उसके बारे में ये कहा जाता है कि अगर किसी भी इंसान ने उसे हिलाने की कोशिश की या फिर उसे कोई हानी पहुचाने की कोशिश की तो वो पूरी गुफा जो है वो द्वस्त हो जाएगी और अगर आप शिलंका जाएंगे तो आप उस गुफा के दर्शन भी कर सकता है बहुत ही दुरगम जगा है जाने के लिए इसली वहाँ पहुचा तक नहीं जा सकता और एकदम जब आप पहुचेंगे इतनी ज़्यादा स्लीपरी जमीन है कि आप फिसल जाएंगे तो बहुत ही संभाल कर चलना होता है और फिर भी ताबूत जो है वो इतनी ज़्यादा चट्टानों के नीचे रखा गया है कि उसे आखों से देखा नहीं जा सकता सिर्फ आपको जो है अंदाजा लग सकता है कि यहाँ पर ताबूत है लेकिन अंदर क्या है उसके क्या क्या चीजे रखी गई है यह किसी को नहीं पता ताबूत दिखता नहीं है मतलब परक जी अब हम अपने पॉड़कास के आखरी में आ गए हमने कहा था कि हम शाबर मंत्र को और थोड़ा सा डेटेल में जानेंगे आपसे उनकी विदी क्या है और उनको कैसे करना चाहिए क्योंकि जैसा आपने कहा कि साबर मंत्र इजियस फॉर्म है आपको कुछ भी चीजे प्राप्त करनी है आध्यात्मिक रास्ते पर जाना है या कुछ संसानिक चीज भी प्राप्त करनी उसके लिए तो इसकी क्या विदी होती है साबर मंत्र की तीन प्रकार के मंत्र है वेदिक मंत्र तांत्रिक मंत्र और शाबर मंत्र देखी वेधिक मंत्रा और तांत्रिक मंत्रा ऐसे हैं जो आपकी आत्मा के साथ करी फॉरवर्ड हो सकते हैं पर एक्जामपल अगर आपने वेधिक मंत्रा यानि की गायतरी मंत्रा सभीतुर गायतरी मंत्र का आपने जाब किया तो उसका जो फल है वो आप अगले जनम में भी carry forward करके ले जा सकते है अपने साथ आपके आत्मा के साथ वो आपकी spiritual wealth कही जाएगी जिसे हम संचित कर्म कह सकते हैं या फिर जो भी आध्यात्मिक कर्म जो हमारा रहता है वो आप कह सकते है उसे तो ये spiritual wealth आपके साथ जाएगी फिर श्रीविद्या साधना जो तंत्र साधना में आती है कैटेगरी में महाविद्या साधना उसका कोई mantra आपने अगर जागरित किया है तो वो भी आप अपने आत्मा के साथ लेकर जा सकते हैं अगर आपने शाबर मंत्र को इन्वो किया है तो शाबर मंत्र is like OTP वन टाइम पासवर्ड एक जीवन काल तक वो आपके साथ रहेगा फिर वो आपके साथ नहीं आएगा मंत्र हम काफी बार ये कहता है ना spiritual lineage के बारे में कि ये जो आत्मा है बहुत उन्नत आत्मा है और बहुत लंबे अंत्राल के बाद इसका प्रागट्य हुआ है वो उन्नत आत्मा कब कही जाती है वो उन्नत आत्मा तब कही जाती है जब उस आत्मा ने अपने पुर्वजन्मों में साधनाएं किये हो और वो साधना का फल लेकर वो आज की तारिक में पैदा हुआ हो काफी बार जब एक बच्चा छोटा होता है उसी वक्त से उसे ग्रंथों में और स्क्रिप्चर्स में ज़्यादा रूची होने लगती है तो ये कुछ-कुछ संकेत होते हैं आत्मा की आध्या में कुन्नती को देखने के लिए तो शाबर मंत्र अगर आप सिद्ध कर रहे हैं तो उसकी कोई लॉंग टम इफेक्ट नहीं है पर एक्जामपल अगर आपने धन धानिया संपत्ति को प्राप्त करने के लिए शाबर मंत्र का प्रयोग किया तो वो शाबर मंत्र आपको इस जनम में जो आपको चाहिए होगा वो आपको दे देगा लेकिन बाद में जीरो हो जाएगा उसका इंपक्ट कि लोग कहेंगे इस जनम में मिल जाए वही काफी है लेकिन फिर वही हो जाता है कि आप कितने जनम तक अपने आपको इसी चक्र में फसा कर रखना चाहते हैं आप कितने जनम तक जो है बार-बार पीड़ा से गुजर कर सारी आधि-व्याधि उपादी से गुजर कर होना चाहते हैं तो एक ना एक दिन तो आप कहेंगे ना कि आप मुझे स्टेबल होना है जैसे हम अपनी लाइफ में अपनी करियर में 30 साल के उम्रत तक ये गोल रखते हैं कि अब हम स्टेबल हो जाएंगे 30 साल तक जो है हम बहुत सारा संघर्ष करते हैं स्टेबल होने के लिए करियर में, प्रोफेशनल लाइफ में लेकिन सब की एक इच्छा रहते हैं कि अट लीस्ट 30-35 साल तक हम इस पड़ाव पर पहुँच चुके होंगे कि हमें फिर संघर्ष ना करना पड़े जीवन में तो ये हम एक जीवनकाल की बात सोच रहे हैं अगर आप आत्मा के पर्स्पेक्टिव से सोचे तो आत्मा का भी एक गोल होना चाहिए कि मैं इतने जनम लूँगा इतने जनम तक मैं संघर्ष करूँगा उसके बाद मुझे संघर्ष नहीं करना उसके बाद मुझे फ्री हो जाना है संघर्षों से तो अगर आप अपने मानव बेह में एक गोल सेट कर रहे हैं तीस साल के उम्रह तक का गोल तो आप अपने आत्मा के लिए क्यों गोल सेट नहीं कर सकते क्यों एक धिहे आप सेट नहीं कर सकते तो शाबर मंत्र आपको यही तक नहीं पहुँचाएगा और शाबर मंत्र को सिद्ध करने के लिए विदिविधान बहुत सिंपल है गुरू के पास अगर आपको प्राप्त हो जादा अच्छा है उसके कोई किताब नहीं है कोई शास्त्र नहीं है जो आपको मार्केट में जो प्राप्त हो रहे हैं वो किसी के द्वारा लिखे गए हैं लेकिन मूल शास्त्र नहीं है तो अगर आपको कोई गुरू के पास से शाबर मंत्र प्राप्त हो रहा है जिन्होंने स्वयम ये शाबर मंत्र को सिद्ध किया है, जागरित किया है, तब जाकर आप इस शाबर मंत्र का प्रेयोग कर सकते हैं, शाबर मंत्र का प्रेयोग करना बुरी बात नहीं है, कोई भी बुरी बात नहीं है, अगर आपका intention राइट इरेक्शन में है, तो आप इसक नहीं है तो क्या करें तो हमारे पास उपाई दिये गए हैं लेकिन अगर किसी साधक को अपने कर्मों के फल के हिसाब से गुरू की प्राप्ति हो रही है अगर वो एक संप्रदाई के साथ जुड़ रहे हैं सीधार थी यह है अरुण जी आपका परिवार आपके पिताजी पर कमाने के लिए या फिर धन की प्राप्ति के लिए ज्यादा भागदोड नहीं करनी पड़ेगी अगर एक वेल्थ छोड़ कर गए है तो अगर मनुश्य की जीवन में उनके पिताजी या फिर उनके फोर फादर्स जो हैं उनके पूर्वज जो हैं वो एक धन संपत्ति छोड कि मेरे संप्रदाई में जो भी साधू संत हुए, वो सभी संतों ने अपनी-अपनी उपासना की थी, अपनी-अपनी साधना की थी और वो सब अपना-पना एक फल छोड़ कर गए हैं। इतने सारे संतों-महंतों और महत्माओं का फल अध्यात्मिक फल जब आपको प्राप्त होगा, आपकी साधना कहां से कहां जाएगी। और इसी वज़े से हमारे शास्त्रों में गुरू और शिश्य जो परंपरा है, उसकी महत्ता बहुत ज्यादा है। और इसी लिए आपको जाबर मंत्र जो है, गुरू के पास से प्राप्त हो रहा है, तो वही सबसे उचित बात होगी। और नहीं हो रहा तो। पिर शास्त्रों में बहुत सारे मंत्र ऐसे हैं, जिन में आपको गुरू के संपरदय की आवश्क्ता नहीं हैं। जैसे हमने गनपती, गायतरी और ये शौर्टकट नहीं हो सकता परक जी आपने इतनी नौलेज है आपके पास मतलब हम पूरे दिन बैठ के बाते कर सकते हैं इतनी बाते हैं आपके पास आम तोर पे हमें एक सवा गंटे का करते हैं पॉडकास आपसे बहुत लंबा चाह हो गया हमारे लिए और अभी भी मेरे मन में बहुत सारे कोश्चन से लेकिन समय को देखते हुए आज इस पॉडकास को हमें यहाँ पे राम देना होगा लेकिन मुझे पता है अब हम मेरी और आपकी मुलाकात बहुत बार होने वाली आगे चलकर और जितना हो सकेगा आउडियंस जो हमें देख रही आपके मन में कोई प्रश्चन हो अकल्ट से रिलेटेड तो आप कॉमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा ताकि परग जी से जब दुबारा मुलाकात हो तो हम उनसे वो पूछ सकें ताकि परग जी हमारे पॉड़कास में आने के लिए और इतनी अच्छी बाते हो इतनी सार्थक बाते में कहूंगा आपने हमें बताई कई सारे मित हमारे अंदर के आपने तोड़े और जो एक बहुत किरियोसिटी थी ना लोगों के मन में साधना कैसे करनी है शिद्धी जो आप से प्रातना है कि पूणा हो दी मंत्र के साथ हम इस पॉड़कास के समापती करें तो करियो हुम तच्चत स्री जग्दंबार परमस्तू स्री महा गुरूम स्वामियर परमस्तू